तो स्वागत है जी आप सभी लोगों का एक बार फिर से PW IIT JAM CSIR NET YouTube channel पर। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। A very very good evening to all of you. कैसे हो आप सब लोग? सभी लोगों को नमस्कार है जी। ठीक है, क्या हालचाल है? Good evening, good evening, good evening. So this is core booster series जो बेसिकली आपकी चलने वाली है IIT JAM and GATE के एग्जाम के लिए। IIT JAM का एग्जाम बहुत करीब है भाई, है ना। नया साल आप सभी को मुबारक है और मैं उम्मीद करूंगा इस नए साल में आप बहुत सारी सक्सेस पाएं, है ना। पहला सक्सेस आपका ये एग्जाम हो और बहुत सारी अचीवमेंट आप करो। उसके लिए आपको uh, मेहनत की जरूरत है और मेहनत आप बहुत टाइम से कर भी रहे हो। अब जस्ट आपसे उम्मीद की जाएगी कि जो आप मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत को हम बेसिकली ना थोड़ा सा एक अच्छा सा फिनिशिंग टच दे दें। फिनिशिंग टच जैसे कि आपने जो चीजें पढ़ी हैं, जो चीजें पढ़ी हैं उनको रिवीजन आप कर पाओ, चीजों को रिवाइज कर पाओ। यहां पर डेली कुछ ना कुछ चलने वाला है, चैप्टर चलने वाले हैं, तो कोशिश करो हर दिन आपका एक चैप्टर बहुत अच्छे से, बहुत स्ट्रांगली रिवाइज होए। नमस्कार नमस्कार नमस्कार, गुड इवनिंग, जय श्री राम, गुड इवनिंग, प्रणाम प्रणाम जी प्रणाम। बहुत दिन बाद मिले हैं आप भी, बहुत दिनों बाद मिले हो जी। कैसे हो? मैं एकदम ठीक हूं जी, है ना, बढ़िया है, सब बढ़िया है, सब मजे में है। ठीक है, तो आपकी जो तैयारियां आपने की है वो बहुत अच्छी है। बस कोशिश करना जो चीजें आप पढ़ चुके हो उसको दोबारा भी पढ़ो, उसको रिवाइज करो। अगर चीजें रिवाइज करोगे तो वो अच्छी होगी, दोबारा चीजें देखने से चीजें अच्छी होती हैं। दिन भर अपनी थ्योरी चीजें पढ़ो और शाम को यहां पर उन क्वेश्चंस को अप्लाई करने के लिए यहां पर जुड़ो। आज हम कॉन्सेप्ट भी देखेंगे और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, और कॉन्सेप्ट जो हम देखेंगे वो किसके थ्रू देखेंगे हम? क्वेश्चंस के थ्रू ही देखेंगे। हम पहले क्वेश्चंस को टारगेट करेंगे, क्वेश्चंस को टारगेट करने के बाद उसके इर्द गिर्द जो कॉन्सेप्ट है, उसके आसपास जो क्वेश्चन बन सकता है, वो सारी चीजें हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। जल्दी से एक बार बता दीजिए, अगर आप लोग सभी लोग तैयार हो तो हम अपनी कार्रवाई जो है जी शुरू करते हैं। Good evening, good evening, good evening, good evening. शुक्रिया जी, शुक्रिया जी, एकदम बढ़िया। रेफरेंस बुक के आते हैं भाई, वो हेल्प होती है, है ना। विच टॉपिक इज इंपॉर्टेंट, देखो भाई उसके ऊपर बातचीत करेंगे अभी, इंपॉर्टेंट uh, के ऊपर बातचीत करेंगे तो uh, हमारा ये वाला निकल जाएगा। देखो आपकी जो बड़े बड़े टॉपिक है जैसे Chemical Bonding हो गया, कोऑर्डिनेशन हो गया, बायो इनऑर्गेनिक हो गया, ऑर्गेनोमेटलिक हो गया, ये इनऑर्गेनिक में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देन थर्मो इलेक्ट्रो काइनेटिक्स वहां पर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एंड इसी तरीके से आपका ऑर्गेनिक तो पूरा एक तरीके से जुड़ा हुआ है, नेम रिएक्शन, रिएजेंट्स, रिएजेंट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नमस्कार जी, नमस्कार। आइए शुरू करते हैं, ठीक है।
तो भाई ये एक छोटा सा आपके लिए मैसेज है, है ना, आप लोगों को पता भी है, every success you can imagine is real. जो जो सक्सेस आप एक इमेजिन कर रहे हो, जो चीजें आप इमेजिन कर रहे हो वो रियल है भाई। अगर आपको लगता है कि मैं टॉप टेन में या मैं टॉप फिफ्टी में या टॉप हंड्रेड में दिख रहा हूं, वो आप इमेजिन कर पा रहे हो तो वो रियल है। और अगर वो चीज रियल है तो फिर आपके लिए होनी चाहिए, ठीक है, वो चीज आपके लिए होनी चाहिए, दूसरे के लिए इमेजिन अपने को करने का नहीं, ठीक, खुद के लिए इमेजिन करने का। तो ये चीज ध्यान रखना। और वो जो चीजें मिलती हैं वो खासकर पढ़ाई से जरूर मिलती है, तो ये वाली चीजें ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आइए समझते हैं, हर क्वेश्चन को इत्मीनान से करना, जल्दबाजी से क्वेश्चन गलत होते हैं, इत्मीनान से कोशिश करना कि हर क्वेश्चन आपका ठीक हो। पहला क्वेश्चन ये आपके पास है, है ना, क्वेश्चन आपको बुलाएगा कि जल्दी अटेम्प्ट करो। IIT JAM और GATE एग्जाम दोनों में समय की कोई दिक्कत नहीं होती है भैया, ये बात ध्यान रखना। तो अपना टाइम वेस्ट, मतलब टाइम बहुत तेज मत करना भाई, किसी क्वेश्चन को बहुत तेज करने की कोशिश मत करना, थोड़ा इत्मीनान से क्वेश्चन करना, आपके क्वेश्चन अच्छे जाएंगे, ये चीज ध्यान रखना। समय मिलता है भाई, आप दो घंटे में दो से टू पॉइंट फाइव तक आपका पूरा पेपर हो चुका होगा, उसके बाद आधा घंटा हमेशा आपको मिलेगा, ये बात ध्यान रखना। Is this helpful for IIT JAM? Completely IIT JAM के लिए ही हेल्पफुल है, ये बात अपने जहन में डाल लो। Good evening, good evening, good evening, नमस्कार नमस्कार नमस्कार, शुभ संध्या। ठीक है, देखो यहां पर आपके पास क्या है, यहां पर आपके पास क्या है जी, यहां पर आपके पास क्या है, वेस्पर थ्योरी के अनुसार शेप आपसे पूछी है, शेप आपसे पूछी है। धीरे धीरे क्वेश्चन को लेकर चलेंगे। मैं उम्मीद करता हूं चीजें आपको आती हो, ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं थोड़ी बहुत चीजें आती हो। अब हम क्वेश्चन प्रैक्टिस जरूर करेंगे यहां पर। जैसे यहां पर ये क्या है, सल्फर है, और कुछ नए कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे, कुछ नए कॉन्सेप्ट भी जरूर सीखेंगे। देखो भाई यहां पर आपके पास क्या है, सल्फर है। सल्फर के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पांच। पॉजिटिव कह रहा है तो सल्फर के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, एक फ्लोरीन, दो फ्लोरीन, तीन फ्लोरीन, एक फ्लोरीन हो गया, एक फ्लोरीन हो गया और एक क्लोरीन हो गया। तो यहां पर ये बना तीन sigma plus one lone pair, यानी कि ये बन गया आपके पास चार। चार बन गया तो भाई साहब यहां पर आपका एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन बना, ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल, और शेप क्या, शेप आपके पास यहां पर आपके पास ट्राइगोनल पिरामिडल बन गई है। अब क्योंकि आप पूरी Chemistry देखकर आए हो तो थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना चाहिए। पूरी Chemistry आप देखकर आए हो तो थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना चाहिए कि ये S two O four two negative, ये S two O four two negative जो आपको दिख रहा है भाई, अगर आप जल्दबाजी में आंसर करोगे तो पक्का गड़बड़ कर दोगे। कहीं ना कहीं जरूर पढ़ा है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे जरूर ये पढ़ा है एस टू फोर टू नेगेटिव। अगर मैं थोड़ा सा यहां पर लेकर जाऊं इसको, है ना। यहाँ पर अगर मैं थोड़ा सा इसको लेकर जाऊँ तो क्या ये इससे नहीं निकला? क्या भाई साहब ये इससे नहीं निकला? बोलो जी, क्या ये इससे नहीं निकला? क्या इसको आप डाइथायोनस एसिड नहीं कहते हो? याद करो वो दिन, डाइथायोनिक और डाइथायोनस एसिड सीरीज पढ़ाई जाती है। हाँ, पढ़ाई मेन ग्रुप Chemistry में जाती है, पर वो चीजें कोलैप्स करती हैं दोस्त, हमेशा करती है, ये बात ध्यान रखना, हमेशा करती हैं। तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता था? इसका स्ट्रक्चर इस तरीके से होता था, ओ है, ओ एच हो गया, ओ है और ओ एच हो गया, ठीक है। यहां पर लोन पेयर है, यहां पर लोन पेयर है। तो इसका भी स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? ये इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा जी, देखिएगा, ओ नेगेटिव, ओ नेगेटिव, और इधर एक लोन पेयर और इधर एक लोन पेयर, ये भाई इसका स्ट्रक्चर होगा। तो अगर आप इस सल्फर को देख पा रहे हो, इस सल्फर को देख पा रहे हो, तो यहां पर इसके पास कितना बना? एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, तीन sigma plus one lone pair. क्या मैं इसको भी पिरामिडल नहीं बोल सकता? Tetrahedral geometry and pyramidal shape, बोलो भाई पिरामिडल शेप। तो भैया इस प्रकार क्वेश्चन गलत होते हैं, है ना, इस प्रकार से क्वेश्चन गलत होते हैं, ये बात ध्यान रखना। कितने लोगों ने ईमानदारी से बता देना कि देखकर इस क्वेश्चन का कुछ महत्व ही नहीं समझा, ठीक है। तो ये चीज आपको थोड़ी सी महसूस होनी चाहिए दोस्त कि हम ये क्वेश्चन आता हुआ जल्दबाजी में अगर गड़बड़ कर रहे हैं तो ये चीज आपको थोड़ी सी ना महसूस होनी चाहिए भाई, थोड़ी सी महसूस जरूर होनी चाहिए। तो आंसर इसका क्या आएगा? डी आएगा, डी ऑप्शन सही जवाब होगा। gate एक्सेल वाले भी देख लो भाई, है ना, क्वेश्चन आपको, आपकी फिर अपना लेवल आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, घबराना नहीं पड़ेगा भाई कि क्या लेवल है वो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ठीक है। बहुत बढ़िया भाई शबिया, रितेश, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, जिसका डी है तो बहुत ही शानदार, ठीक है। चलिए अब होने क्या वाला है यहां पर, यहां पर यह होने वाला है कि आप क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि एक टाइप के बार बार एक जैसे क्वेश्चन आएंगे, हमें क्योंकि पूरी Chemical Bonding का एक एक चीजें रिवाइज करनी है तो वो वो क्वेश्चन यहां पर मैंने डाले हैं जिसमें आपका पूरा Chemical Bonding रिवाइज होगा। चाहे जो लोग इसको बाद में भी देख रहे होंगे तो भी ये ध्यान रखना, हर क्वेश्चन उनको रोक के पॉज करके खुद करना है, ठीक है। ये बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, इसमें किसी का गलत नहीं होना चाहिए था। जैम 2022 का क्वेश्चन था, जैम 2022 में ये एक नंबर का क्वेश्चन था, एक नंबर का ये क्वेश्चन था, वन नंबर का, वन मार्क्स का क्वेश्चन था। Among the following the compound that form the strongest hydrogen bond, strongest hydrogen bond आपको बताना है। जैसे भाई मान लो यहां पर एच एक्स है, ठीक है। पहली बात, कई लोग इसी को ही हाइड्रोजन बॉन्ड समझ जाते हैं, ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है। यहां पर क्या हो रहा होगा, चार्ज सेपरेशन हो रहा होगा भाई, ये नेगेटिव है और ये यहां पर क्या हो रहा होगा, डेल पॉजिटिव होगा। तो इसी ही मॉलिक्यूल के, इसी ही मॉलिक्यूल के दूसरे वाले से इसका क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा यहां पर, ठीक है, यहां पर ये बनेगा। क्लियर है भाई?
तो ये चीज ध्यान रखना, इधर आपके पास क्या होना चाहिए, ये जनरली आपके पास स्मॉल होना चाहिए, small and high electronegative element होना चाहिए, स्मॉल एंड हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा तो मोर चार्ज सेपरेशन होगी, ज्यादा चार्ज सेपरेशन होगी, तो यहां पर एच एफ वाले में क्या होगा, मोर हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। आंसर क्या आ जाएगा भैया, ए ऑप्शन सही जवाब आ जाएगा। क्लियर है, क्लियर है। वैष्णवी शर्मा, जो भी अगर आपको मैंने उस टाइम भी बताया था, ऐसे क्वेश्चन में जब आपको Chemical Bonding में इस टाइप के क्वेश्चन मिले डाई एटॉमिक वाले, तो थोड़ा सा सतर्क रह के सोचना कि ये कहीं ना कहीं किसी चीज से पढ़े हुए हैं, तो उसी से ही हम इसको रिलेट करके जाएंगे। More than one central atom, मैंने आपको कहा था more than one central atom हो तब उसके बाद हम जल्दबाजी में आंसर नहीं करते हैं, ठीक है, जल्दबाजी में आंसर नहीं करते हैं, बात ध्यान रखना। More than one central atom होगा तो आपको उसका स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा। ये क्वेश्चन कहीं नहीं आया हुआ है, बट कहीं पर भी ये आ सकता है। gate वाले तो खासकर इसको ध्यान रखें, है ना, और जैम वाले भी ध्यान रखें। क्यों? क्योंकि भाई ये हाउस क्राफ्ट बुक का रेफरेंस एग्जाम्पल है, और ऐसे बहुत बार हुआ है कि जो हेडिंग मैंने इस तरीके से डाली कि हाउस क्राफ्ट का एग्जाम्पल है और वो दिख गया हो। इसका आंसर क्या आएगा भैया? ए बी सी डी में आंसर नहीं आएगा, ए बी सी आंसर नहीं आएगा, इसका आंसर कुछ फ्रैक्शन में आएगा। एक डब्बा है ये, इस डब्बे में आपको आंसर भरना होगा, ठीक है, इस डब्बे में आपको आंसर भरना होगा भाई, ठीक है। आ, ठीक है जी भाई, लाइक वाइक कर देना भाई, शेयर वेयर कर देना भाई। कैसी चल रही है जी तैयारियां? बढ़िया चल रही है। आखिरी एक मंथ हम कह सकते हैं ना, पूरा एक महीना है, अपने थोड़ी सी नर्व्स को कंट्रोल करना और चीजों को बार बार रिवाइज करो, बार बार रिवाइज करो। ये भी किसी ने देखी हो नोटबुक हमने रिवाइज की हो तो आप रिवाइज कर सकते हो। देखो भाई, आपके बायोटेक्नोलॉजी वालों में Chemistry आती है तो आपको देखना होगा अब आपका बीटी में कितना ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं आता है ना, तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। क्लियर है भाई? बहुत बढ़िया, आशीर्वाद ही आशीर्वाद है जी, है ना, आशीर्वाद आशीर्वाद, अपनी विशेष है भाई, है ना, ठीक है। तबियत का ध्यान रख भाई भव्या, ठीक है। देखो भाई मैं आपको बताता हूं इसका इस तरीके से पहले क्वेश्चन समझ लो, क्वेश्चन कॉन्सेप्ट समझो, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। यहां पर आपके पास क्या होता है, म्यू होता है क्या, Q इंटू डी, ठीक है, Q इंटू डी होता है। म्यू यहां पर आपको कह रखा है उसने कितना, वो कह रखा है 0.827 डिबाई, ठीक है।
क्लियर है भाई? अब यहाँ पर मान लो आपसे x पूछा है, ठीक है, कि आपसे पूछा है कि कितने यूनिट चार्ज होगा। X क्या है आपको, मतलब कितने यूनिट चार्ज है, एक यूनिट चार्ज है, दो यूनिट चार्ज है, वो आपसे पूछा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर आपने ले लिया क्या, D ले लिया, ठीक है। D आपका क्या है, D है 141.5 इंटू में 10 टू पावर माइनस बारह मीटर। सभी लोग शांति से बैठकर भाई सुनेंगे, शांति से बैठकर सुनेंगे। जब आपसे क्या पूछा है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आए, जैसे हमने यहाँ पर मान लो ये एच बी आर है, ये यहाँ पर क्या है, एच बी आर है, तो आप जनरली कुछ नहीं देकर चलते, तो यहाँ पर आप प्लस वन और माइनस वन लेकर चल लेते हो, ठीक है। बट यहाँ पर उसने प्लस एक्स और माइनस एक्स कह दिया है, तो आपसे पूछा है कि एक्स क्या हो, एक्स कुछ भी हो सकता है, पॉइंट फाइव भी हो सकता है, पॉइंट टू भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, मगर हाँ यूनिट लेस जरूर होगा। क्या होगा भाई, यूनिट लेस जरूर होगा, ये वाली बात ध्यान रखना, यूनिट लेस जरूर होगा। क्लियर है? आइए समझते हैं। पहले ये है आपके पास, इसको क्या करना होगा, 0.827 है, इसको कोलाम्ब मीटर में ले जाओ, ठीक है। इसको किसमें ले जाओगे आप, कोलाम्ब मीटर में ले जाओगे। एक डिबाई में इतना होता है, 3.36 इंटू में टेन टू पावर माइनस तीस कोलाम्ब मीटर हो गया, ठीक है। नीचे यहाँ पर क्या आ गया, नीचे आ गया 141.5 into ten to power minus बारह क्या मीटर, मीटर से मीटर चला गया, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या आया, ये x आ गया, ठीक है। अब कैलकुलेटर का आपको भाई इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। कैलकुलेटर का क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपके पास क्या है, 0.827 इंटू में 3.3 इंटू में 3.36, ठीक है। ये 3 यहाँ पर आएगा, क्लियर है। और डिवाइड कर दिया हमने किससे, डिवाइड कर दिया 141.5, 141.5 से हमने इसको डिवाइड कर दिया, यानी कि ये बन गया आपके पास 0.019 इंटू में टेन टू पावर माइनस का 18 कोलाम, ठीक है। अब आपको पता है कि भाई एक यूनिट चार्ज में 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कोलाम होते हैं, तो आपने इसको 1.60 से, अ, into ten to power minus nineteen coulomb से इसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, ताकि कोलाम से कोलाम चला गया। क्लियर है भाई? तो अब इसका आंसर क्या आएगा भाई, इसको 1.6 से अगर आप डिवाइड करते हो तो यहाँ पर ये बन जाएगा आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी 0.012 इंटू में टेन टू पावर वन, ये x हो जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा 0.12 इज इक्वल टू एक्स। यानी कि भाई सीधा सीधा दिख सकता है ये, इसका आंसर जो आएगा ना भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कभी भी दिख सकता है। एच बी आर है, यहाँ पर zero plus zero point one two और minus zero point one two. House craft में आपको ये एक सोल्ड एग्जाम्पल के रूप में मिलेगा। आपको चार्ज सेपरेशन बताना था, ठीक है। डाइपोल मोमेंट को आपको यूज करके करना था, डाइपोल मोमेंट आपको गिवन था। कोलाम, अब क्योंकि ये यूनिट लेस आएगा, यहाँ पर मीटर से मीटर पहले कैंसिल हो गया था, अब ये कोलाम है, तो आपको कितने यूनिट में है ये, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या आएगा, यहाँ पर आपके पास आंसर आ जाएगा 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb.
तीन सौ बयासी लोग सीन कर रहे हैं, लाइक सिर्फ 182 है। यही तो नाइंसाफी है जी, बताओ बताओ जी। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। कैसे हो, कैसा का है, की हाल चाल? क्वेश्चन समझ में आया? पता लगा कि अगर पेपर में आया तो हम उसको टच कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? बोल भाई, क्या क्वेश्चन समझ में आया? जल्दी से ईमानदारी से बता दीजिए तो हम आगे की तरफ चल पड़े। बोलो जी। ऑब्वियसली यूनिटलेस होगा प्रियंका जी, ऑब्वियसली यूनिटलेस होगा। कभी यहां पर आपने मान लो जब आप ये करते आए थे एच बी आर को आप प्लस वन माइनस वन, तो उसकी क्या यूनिट लेते थे? चार बार कर देना लाइक, है ना, जितनी बार भी लाइक करो इवन में करना दोस्त, इवन में करना भाई, ओड में करोगे लाइक, अच्छा हाँ लाइक करेंगे फिर दोबारा लाइक करेंगे तो वो डिसलाइक हो जाएगा। हाँ, तो भाई इवन में मत करना, ओड में करना, या तो तीन बार लाइक करो। बढ़िया है जी, बढ़िया, सब बढ़िया बढ़िया, एकदम मजे में, ठीक है। किसी को कहीं भी दिक्कत आए तो उसको दोबारा देख लेना भाई, ठीक है। यहां पर कुछ था अपने पास, ये गिवन था, इसको हमने कोलाम मीटर में लेकर गए, कोलाम मीटर में लेकर गए, आपको एक्स निकालना था, ठीक है। तो यहां पर एक्स, यहां पर ये क्या आएगा, चार्ज सेपरेशन है, तो ये यूनिटलेस होगा, चार्ज सेपरेशन होगा। और वैसे भी आपके पास इतना कोलाम्ब आ गया है ना, आपके पास कितना कोलाम्ब आ गया था, zero point zero nine into ten to power minus nine eighteen. अब ये कितने यूनिट चार्ज का कोलाम्ब है, एक यूनिट चार्ज में one point six into ten to power minus nineteen coulomb होता है, तो ये कितनों में होगा, तो उसको हमने 1.6 से डिवाइड कर दिया। भाई आपके पास ये आ गया, आपके पास ये आ गया 0.6, अ, इतना कोलाम्ब है आपके पास, 0.019 इंटू में टेन टू पावर, अ, यहां पर आपके पास माइनस एटीन कोलाम्ब आ गया। तो ये कितने यूनिट चार्जेस का होगा, तो इसको एक यूनिट में होता है 1.6 point six into ten to power minus nineteen, उससे हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन डाइपोल मोमेंट का ही है, जल्दी से आंसर बता दीजिए। The number of isomers having non zero dipole moment. Her question हमें कुछ ना कुछ सिखाकर जाएगा, ये बात ध्यान रखना, कुछ ना कुछ हमें सिखाकर जाएगा। कोई बात नहीं भाई नवीन भाई, देखो समझो आंसर क्या है इसका, ठीक है। आंसर यहां पर क्या है देखिएगा भाई, जब उसने कह दिया आपको क्या P C L two five के आइसोमर्स लेने हैं, तो फिर भाई आपको सारी पॉसिबल अरेंजमेंट लेनी पड़ेगी। फिर आप एपिकोफिलिसिटी वाली, बेंट रूल वाली बातों से हटकर इसकी और पॉसिबिलिटीज देखोगे, है ना, इसकी और पॉसिबिलिटीज यहां पर देखोगे। जैसे कि भाई पहली पॉसिबिलिटी क्या, यहां पर आपके पास क्या है दोस्त, फॉस्फोरस है। एक पॉसिबिलिटी ये है कि मेरे दोनों क्लोरीन यहां पर बैठे हों और यहां पर फ्लोरीन, यहां पर फ्लोरीन और यहां पर फ्लोरीन। एक पॉसिबिलिटी क्या हो, मेरे क्लोरीन दो, एक क्लोरीन इस तरीके से, और मेरे तीसरी पॉसिबिलिटी हो कि दोनों फ्लोरीन मेरे एक्सियल पे। ये ही मेरे पास तीन पॉसिबिलिटी बन सकती है भाई, ये तीन पॉसिबिलिटी यहां पर मेरे पास बन सकती है। बोलो जी, ये तीन पॉसिबिलिटी मेरे पास बन सकती है। तो अब इधर आंसर क्या है यार, इतनी जल्दी क्यों करते हो भाई? आपके साठ क्वेश्चन आने हैं, साठ क्वेश्चन 180 मिनट, तीन मिनट एक क्वेश्चन, मत लो तीन मिनट भी, आप दो मिनट ले लो, दो मिनट ले लो भाई। आप कह रहे हो नहीं जी गुरुजी, तीस सेकंड में गलत करेंगे, एक घंटे में पेपर सुलटा देंगे, उसके बाद देखेंगे मुआयना कि बगल वाले का कितनी रैंक आने वाली है। सर वो बहुत स्ट्रेस में लग रहा था, उसकी तो रैंक नहीं आएगी, सर वो बहुत बढ़िया लग रही थी सर, कुछ फायदा नहीं है, ठीक है। जल्दबाजी करके उसके बाद आप क्या करोगे, इधर उधर देखोगे और इधर उधर देखने वाला आपको देख नहीं रहा होगा। तो इससे अच्छा अपना पेपर कर लो भाई, ठीक है, इससे अच्छा आप अपना पेपर कर लो, वो आपके लिए सेहतमंद होगा, ठीक है। चलिए, तो ध्यान रखना भाई, इत्मीनान से पहले क्वेश्चन को समझो तो सही, इतनी देर में तो आपके आंसर फेंकने लग जाते हो आप। देखो भाई, यहां पर आपके पास पॉसिबल अगर आइसोमर पूछा है तो भाई आपको लेना पड़ेगा दोस्त, आपको लेना पड़ेगा, है ना, लेना पड़ेगा भाई, लेना पड़ेगा। वैसे भी ये क्या है आपका, पोलर ही है, ओ सॉरी नॉन पोलर है। आपसे कितना पूछा है, नॉन जीरो डाइपोल मोमेंट पूछा। अगर आप ये लोगे तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, इसका डाइपोल ऊपर, इसका डाइपोल इधर। ये मान लो आपके पास क्या है, म्यू वन है, म्यू टू है, और यहां पर म्यू, ये म्यू वन था, म्यू वन म्यू टू हो गया, ये म्यू टू हो गया और ये म्यू टू हो गया, तो इसका रिजल्टिंग यहां पर आ गया म्यू टू। तो ये तो आपका क्या हो गया, कैंसिल ही हो जाएगा। दूसरी बात, इसकी स्टेबिलिटी ही बहुत कम है, है ना, ये आपका नॉन जीरो, इसका जीरो डाइपोल मोमेंट में ये रहेगा, तो इसका तो आ गया क्या, म्यू जीरो इसका आ गया, तो आपने इसको हटा दिया, ठीक है, अगर ये इसका जीरो डाइपोल मोमेंट आपके पास हो रहा है। उसके बाद आपके पास ये है, इधर मान लो म्यू वन जा रहा है, इधर क्या जा रहा है, म्यू टू जा रहा है, तो इसको ये कभी भी इसको कैंसिल नहीं करेगा, तो म्यू कितना आएगा, नॉन जीरो आएगा। और इधर आपके पास क्या होगा, यहां पर मान लो म्यू वन है और इधर इन दोनों का म्यू टू है और इधर म्यू टू है, तो यहां पर रिस्पेक्टेडली क्या निकलेगा, म्यू टू निकलेगा, तो ये भी नॉन जीरो आएगा। तो भाई ये दो पॉसिबल आइसोमर्स हैं, ये दो पॉसिबल आइसोमर है, ये बात ध्यान रखिएगा, दो पॉसिबल आइसोमर्स है। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्त, दो हैं जिनका नॉन जीरो डाइपोल मोमेंट आने वाला है। कितना आने वाला है, नॉन जीरो डाइपोल मोमेंट आने वाला है। क्या आप ये बातें समझ पाए हो, देख पाए हो, सुन पाए हो? बोल भाई, कोई दिक्कत, कोई समस्या? समस्या ही समस्या है सर जी, क्या बताएं।
ठीक है, देखो भाई पूरा सेशन देखो, मजा आएगा, पूरा सेशन देखो भाई, मजा आएगा, है ना। ये जैम में ये आया था भाई, जल्दी से, टाइम नहीं लगना चाहिए, जल्दी से आंसर कर दो इसका। BH2 भाई क्या है, पॉजिटिव है, और NH2 क्या है, पॉजिटिव है। आपसे भाई इसकी क्या पूछ ली थी, ज्योमेट्री पूछ ली थी। किसमें पूछी थी, 2022 में ये बात उन्होंने पूछी थी, 2022 में उन्होंने ये बात पूछी थी। आराम से इसका आंसर कर सकते हो। अगर ये नहीं दिख रहा है तो इसको नॉन जीरो मतलब जीरो से नॉन, <laughs> नॉन जीरो मतलब कुछ भी, नॉन जीरो मतलब कुछ भी, ठीक है। नहीं, क्लोरीन, क्लोरीन को आप आमने सामने रखोगे, अगर पॉसिबल में पूछ रहा है कितने सारे हैं, कितने सारे हैं, तब आप उसको रखोगे, अदरवाइज वो आंसर आपका, अ, अगर आपसे मान लो स्टेबल की बात कर रहा है तो आप नहीं रखोगे, और अदरवाइज वैसे पूछ रहा है तो आप रखोगे, पॉसिबल में पूछ रहा है तो आप रख सकते हो, अदरवाइज आप नहीं रखोगे। और यहाँ पे वैसे भी उसका जीरो डाइपोल मोमेंट आ रहा था, ठीक है, जीरो डाइपोल मोमेंट वहां पर आ रहा था। क्लियर है भाई? देखो भाई यहाँ पर आपके पास क्या होगा, BH2 पॉजिटिव भाई बोरोन है, बोरोन के पास तीन होते हैं मगर यहाँ पर दो हैं, तो यहाँ पर इसने बना लिया लीनियर, ठीक है, ये बन गया क्या, लीनियर, ठीक है, ये आपके पास क्या बन गया, लीनियर बन गया। क्लियर है भाई, ये लीनियर बन गया। नाइट्रोजन के पास कितने होते हैं, पाँच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पर चार हो गए, चार हो गए, तो ये रहा एक, दो और एक लोन पेयर, यानी कि ये इस तरीके से रहेगा, ये रहा। तो यहाँ पर आपका क्या आएगा भैया, यहाँ पर आंसर आएगा कितना, यहाँ पर आपके पास आंसर आएगा कितना, ट्राइगोनल प्लेनर, ये आंसर हो जाएगा ट्राइगोनल प्लेनर। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये तो किसी के ही गलत नहीं होंगे, ये तो किसी के भी गलत नहीं होंगे। B option will be the सही वाला क्या आंसर, ठीक है भाई। चलिए शेयर करते रहिए भैया, है ना, मजे से सेशन लेते हैं। जैम 2020 में क्वेश्चन आया था, ये भी आप लोग बहुत आसानी से कर दोगे, आई डोंट थिंक इसमें किसी का भी गलत होगा, क्योंकि इन चीजों में आप एक्सपर्ट हो भाई। एक चीज जरूर ध्यान रखना जीवन में, जब क्वेश्चन आपको देख के लगे कि आप कर सकते हो, बहुत आसानी से हो जाएगा, तो कृपया करके उसमें एक मिनट एक्स्ट्रा दे दो। जब उसने आपको कोई आसान क्वेश्चन दिया है तो वहाँ पर आप इतना तो कर सकते हो कि उसको एक मिनट दे सकते हो। बोलो भाई, अगर वो आपको एक आसान क्वेश्चन भेज रहा है तो आपका एक धर्म है कि भाई आप उसको एक मिनट दो, क्योंकि यार आसान क्वेश्चन आप जल्दबाजी में करते हो, ओवर कॉन्फिडेंस में करते हो, तो वो गलत हो जाता है और बाद में आके जो उसका दुख होता है ना दोस्त।
हुए हुए हैं हमारे भी एक आधे ऐसे कि बहुत ही आसान क्वेश्चन, फिर बाहर आके पानी भी, अरे नहीं यार बाद में, अरे पेपर हो गया चल घूमने चले, अरे नहीं भाई बाद में, बाद में चलेंगे, ठीक है, एक दो महीने बाद बात करिए, एब्जॉर्ब होने में दिक्कत आती है, ठीक है। तो भाई इसीलिए कह रहा हूं, यहां पर आपसे क्या पूछा है, बी आर थ्री पॉजिटिव पूछा है। देखो भाई बी आर थ्री पॉजिटिव आपसे पूछा है भैया, यहां पर आपके पास क्या है, बी आर थ्री पॉजिटिव, ठीक है। ब्रोमीन के ऊपर क्या है जी, पॉजिटिव चार्ज, यानी कि कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, सात, छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए, तीन चार पांच छह, एक दो, दो ब्रोमीन हो गया, लोन पेयर लोन पेयर, यानी कि ये क्या आ गया, दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर, ठीक है। तो इसकी जो ज्योमेट्री आ गई वो कितना आ गया भाई, टेट्रा हेड्रल आ गया। कितने आ गया, आपको दिख रहा है ना पेन, टेट्राहेड्रल ये आ गया ज्योमेट्री, ठीक है। शेप इसकी क्या हो जाएगी, बेंट शेप हो जाएगी, कुछ इस तरीके से ये रहेगा। ब्रोमीन है, ब्रोमीन है और इधर ब्रोमीन है, यहां पर जी लोन पेयर, यहां पर जी लोन पेयर, इस तरीके से यहां पर रहेगा पॉजिटिव। बोल भाई। फिर उसके बाद आपके पास क्या आएगा, B R three negative, B R three negative यहां पर आपके पास आएगा। तो ब्रोमीन है, ब्रोमीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, एक ब्रोमीन है ना, इसको इस तरीके से लिखना पड़ेगा आपको बी आर टू नेगेटिव में, ठीक है। दूसरा ब्रोमीन, ठीक है, एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, तीन लोन पेयर, क्या बना भाई, दो बॉन्ड पेयर तीन लोन पेयर बना, तीन लोन पेयर बना, दो बॉन्ड पेयर तीन लोन पेयर, यानी कि क्या बना, स्टेरिक नंबर पांच। ज्योमेट्री कितनी भैया, ज्योमेट्री क्या होगी जी, टीबीपी होगी, बोला है पढ़ाया है, अगर स्टेरिक नंबर पांच आ रहा है तो मोस्ट प्रोबेबल आपकी जो ज्योमेट्री जाएगी वो टीबीपी जा रही होगी। शेप इसकी अगर आपसे कभी कोई पूछ ले तो ये लीनियर शेप होता है, लीनियर शेप का ये होता है। बोलो जी यस और नो। बी आर एफ थ्री की अगर मैं बात करता हूं, मेरे पास ब्रोमीन है, ब्रोमीन के पास एक दो तीन चार पांच छह और ये सातवां हो गया, एक दो तीन, यहां पर लोन पेयर, यहां पर लोन पेयर, ये क्या बना, तीन बॉन्ड पेयर प्लस दो लोन पेयर बना, यानी कि अभी भी स्टेरिक नंबर पांच बन रहा है, स्टेरिक नंबर पांच, ज्योमेट्री टीबीपी। शेप क्या होगी जल्दी से बता दीजिए, शेप क्या होगी, आंसर क्या होगा भैया, सी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, डी नहीं होगा, the one and only Praveen, D नहीं होगा। मिस्टेक करना भी अपना ही काम है दोस्त, है ना, कोई बड़ी बात नहीं है, मिस्टेक सबकी होती है, सबसे होती है, वहां पर कुछ नया भी एक आधा तो होगा, मगर आप थोड़े से ध्यान रखना, थोड़ी सी बात ध्यान रखना कि जल्दबाजी आप करोगे तो आपकी ज्यादा चांसेस है। आप अगर किसी को लगता होगा भाई एक साल से जो तैयारी कर रहा है उसके दिमाग में बार बार ये बात आती होगी कि सर रेक्टिफाई नहीं हो रही हैं चीजें। गुरुजी रेक्टिफाई मतलब, रेक्टिफाई का मतलब आप जो बार-बार गलती कर रहे हो वो दोबारा भी कर रहे हो, वो सही नहीं हो रही है, चीजें सही नहीं हो रही है, रिपीट हो ही जा रही है। तो भाई चीजों को ये करो, गलतियों को कम करने का तरीका ये है, अपने आप को, अपने डिसीजन को, अपनी जो पेन चलाने की स्पीड को, अपने दिमाग को दौड़ाने की स्पीड को कुछ सेकंड स्लो कर दो, थोड़ा स्लो चले जाओ, आंसर सही आ जाएगा। बाहर आके कोई कबड्डी का खेल नहीं खेलना है आपको, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलिए उसके बाद ये एक कॉन्सेप्ट मैं आपको यहां पर सिखा देता हूं, है ना। कई लोग कह रहे थे कि सर परसेंटेज एस करेक्टर और, अ, बॉन्ड एंगल का कैसे निकालने का होता है। तो भाई पहले थोड़ी देर पहले कुछ बैठकर एक चीज सुनिएगा, ठीक है। आपके पास इस तरीके का होता है, यहां पर ध्यान रखिएगा, यहां पर आपके पास ऐसा चीज होता है, एक होता है एस पी आई, ठीक है। आई क्या होता है दोस्त, हाइब्रिडाइजेशन इंडेक्स होता है, ठीक है। आई क्या होता है, हाइब्रिडाइजेशन इंडेक्स यहां पर होता है, ठीक है। तो ये आई आपके पास निकालना होता है। अब ये आई आपके पास फ्रैक्शन में भी, अ, इंटीजर भी आ सकता है, ठीक है, इंटीजर भी आ सकता है, जैसे कि भाई वन टू थ्री, तो आपका S P, S P two, S P three इस तरीके से मान लो बन जाएगा, है ना। और एक आपके पास आ सकता है, ये फ्रैक्शन में भी आ सकता है, ठीक है, फ्रैक्शन में भी आ सकता है, जैसे कि भाई मान लो आपके पास, अ, एस पी वन पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है। तो ये होता है नॉन आइडियल मिक्सिंग। और एक आ सकता है इन्फिनिटी, तो यहां पर तो कोई हाइब्रिडाइजेशन ही नहीं होती। अब सर सवाल उठता है ये आई कैसे रिलेट करता है, है ना, ये आई कैसे रिलेट करता है। तो भैया ये ध्यान रखना, कोस थीटा से ये रिलेट होता है, cos theta is equal to minus one upon I. Bond angle से रिलेट इस तरीके से होता है आई, ठीक है। अब क्योंकि कोस थीटा आपका, थीटा क्या होता है, परसेंटेज एस करेक्टर से डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है, तो कोस थीटा का ये फॉर्मूला भी यहां पर लगता है, S upon S minus one, P minus one upon P, और यहां पर माइनस वन अपॉन आई। ये एक रिलेशन होता है जो आपको हेल्प कर सकता है सब कुछ करने से, ठीक है, सब कुछ करने से ये रिलेशन आपको क्या करता है, हेल्प कर सकता है। कोस थीटा इस तरीके से भाई काम करता है, S upon S minus one, P minus one, इस तरीके से ये काम कर रहा होता है। भाई एक्चुअली में क्या है, मैंने कुछ नहीं किया। एस क्या होता है, एस प्लस पी वन होगा, ठीक है। अगर परसेंटेज एस और परसेंटेज पी कर रहे हो तो वो हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है भाई, ये होगा। तो आपने एस की जगह यहां पर क्या लिख दिया, एस की जगह यहां पर वन माइनस पी, ठीक है, एस माइनस वन को आपने पी लिखा, ठीक है, ये आपका बनेगा S plus P one होता है तो यहाँ पर वन माइनस पी, इसको वन माइनस पी कर दो भाई, ठीक है भाई, इधर आपने लिखा ये वन माइनस पी, क्लियर है। इस तरीके से ये चीजें चल रही होती है, ठीक है। हाँ कोई नहीं, सभी लोग सुन लो, जिसने नहीं पढ़ा है सुन लो भाई, जिसने नहीं पढ़ा है सुन लो, ये दोबारा दिक्कत आपको नहीं देगा, एक बार बैठकर सुन तो लो भाई। अब पढ़ा रहा हूं तो अब सबको ही पढ़ा रहा हूं, ठीक है, सभी को ही काम आएगा, दो मिनट बैठकर बस सुन लीजिएगा। क्लियर है भाई। S upon S minus one, ठीक है, S upon S minus one, ठीक है जी, इस तरीके से होता है ये। और तो एस प्लस पी हो गया आपके पास, वन हो गया, तो यहाँ पर आपने किया तो वो सही था भाई, पहले वाला ही सही था, पी माइनस वन यहाँ पर लिखा जाएगा इस तरीके से। चलो आप एक याद रख लो, दोनों को याद रखने की भी जरूरत नहीं है, ये वाला याद रख लो, ठीक है। जैसे कि भाई मान लो आपके पास ये चीज है, यहां पर आपके पास ए बी है और बी है, सभी लोग देखेंगे भाई, यहां पर ये बी है, यहां पर 120 डिग्री एंगल है, ठीक है। आज आपको पता है कि ये sp2 हाइब्रिडाइजेशन है, ये sp2 हाइब्रिडाइजेशन है, मगर आप ये निकाल सकते हो कैसे भाई, आप SPI से ये निकाल सकते हो कैसे जी। आप कहोगे कि कोस थीटा क्या होता है, कोस थीटा होता है माइनस वन बाई आई, यानी कि आई कितना हो गया वन अपॉन, आप इसको निकालोगे वन अपॉन माइनस का कोस थीटा, ठीक है, वन अपॉन माइनस का कोस थीटा आप यहां पर लिखोगे, ठीक है। अब यहां पर अगर आप देखो वन अपॉन माइनस का कोस 120, एक चीज पहले ध्यान रखना, कैलकुलेटर आपको यूज करना भाई आना चाहिए, सब कुछ सिखा के चले जाओ और आप वहां पर कैलकुलेटर में ही एस मतलब परसेंटेज एस, एस का मतलब परसेंटेज एस की बात हो रही है, वो परसेंटेज एस की बात हो रही है, ठीक है। तो यहां पर कोस 120 वहां पर ध्यान रखना डिग्री में लेना है, कई बार वो क्या होता है रेडियन हो जाता है, डिग्री में लेकर जाना है, ये बात ध्यान रखना, डिग्री में लेकर <clears throat> लेकर जाना है। तो कोस 120 की अगर आप लिखोगे तो यहां पर ये कितना आ जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा माइनस है, माइनस ऑलरेडी यहां पर माइनस वन बाई टू बन जाएगा, यानी कि ये अब अल्टीमेटली टू बन जाएगा। तो आई टू आया तो ये sp2 हाइब्रिडाइज बन गया। तो भाई इस तरीके से ये रिलेशन होता है, ये बात ध्यान रखना। समझ में आया? आई क्या आएगा यहां पर, टू आएगा। देखो भाई सभी लोग देखो, Chemistry है यार, इतनी देर में तो आपको चीजें सीखनी चाहिए, रेदर देन कि हम देखें या नहीं देखें, आराम से देखो बिंदास। अदिति देख लो यार, है ना, आराम से देखो, समझ में आया भाई। बॉन्ड एंगल के थ्रू हम इस तरीके से भाई जा सकते हैं, बॉन्ड एंगल के थ्रू हम यहां पर कोस 120 माइनस हाफ होता है, कैलकुलेटर आपको चलाना पड़ेगा, वहां पर पेन चलाने पड़ेंगे। अब मान लो मेरे पास यहां पर आपके पास क्या है, ये क्वेश्चन था, find the percentage S character in bond of NH3, ये है आपके पास, ठीक है, ये है आपके पास, और यहां पर लोन पेयर है, ठीक है भाई, इस तरीके से है। और भी चीजें हम, लेट सपोज मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा, uh, मैं आपसे यहां पर एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं, कि मान लो किसी के अंदर यहाँ पर इसी को ही अगर आप देख रहे हो, किसी इसी को ही अगर आप देख रहे हो, तो इसमें मान लो मैंने ये कहा ए है, बी है और यहाँ पर बी है और यहाँ पर मान लो है 150 डिग्री का एंगल है, ठीक है। आई की वैल्यू कितनी होगी भाई? आई की वैल्यू जस्ट अगर आपसे पूछी जाए आई की वैल्यू कितनी होगी, है ना, आई की वैल्यू कितनी होगी, बॉन्ड एंगल से निकाल सकते हो, पर बॉन्ड एंगल सुबरता दोस्त मेरे, अगर बॉन्ड एंगल ऐसा आ जाए जो आपको पता ही नहीं है यहाँ से क्या होगी आई की वैल्यू, आपको नहीं पता ना दोस्त, तो यहाँ पर आप कोस थीटा और माइनस वन अपॉन आई सीख लो, सीख लो, आपने नहीं देखा हुआ है तो सीखो, सुबरता आराम से देखो, बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। कोस डेढ़ सौ, आई की वैल्यू कितनी होगी, माइनस वन अपॉन कोस डेढ़ सौ, ठीक है। कोस डेढ़ सौ कितना होता है भाई, कोस डेढ़ सौ की अगर आप निकालोगे, कैलकुलेटर यूज करना है, अपने दिमाग को बहुत तेज नहीं दौड़ाना है कि सर बचपन में सीखा था मैंने ट्रिक बहुत जबरदस्त ना, बहुत जबरदस्त ट्रिक सीख लिया था, वो नहीं करना है, ठीक है, वो नहीं करना है। तो ये आपके पास जाएगा कितना, माइनस का minus root three by two, या फिर आप कह दो टू अपॉन रूट थ्री, ठीक है। कितना जाएगा भाई, ये जाएगा आपके पास टू अपॉन रूट थ्री, ठीक है। तो इसके वैल्यू जो निकल कर आएगी टू अपॉन रूट थ्री, तो ये लगभग वन पॉइंट वन फाइव निकल कर आएगा। तो आप इसको क्या कह दोगे, एस पी वन पॉइंट वन फाइव। बिल्कुल बेसिक सी चीज है। तो ये किसी ने नहीं पढ़ी है तो जस्ट आपको बताइए, अब इसका क्वेश्चन का आंसर करो और आगे चलेंगे, ठीक है दोस्त। क्या होगा यहां पर इसका आंसर, इसका आंसर क्या होगा, एन एच थ्री है, गिवन बॉन्ड एंगल है भैया 107.8 डिग्री, कितना है भैया 107.8 डिग्री। और कोई कंजूसी नहीं करनी है कि है गुरुजी पॉइंट आठ हटाओ ना, 107 लो, राउंड ऑफ करो, राउंड ऑफ करो, सीधा आंसर निकाल दो, ठीक है। ऐसे नहीं करना भाई, ऐसे नहीं करना, ठीक है। आपको एक ही फॉर्मूला ध्यान रखना है, चार फॉर्मूले रखने जाओगे तो कुछ ना कुछ भूल जाओगे, यही आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एस माइनस वन क्लियर है भाई। कोस थीटा कितना आएगा, कोस यहां पर कितना आएगा 107.8 डिग्री यहां पर आएगा, S upon S minus one. कृपया करके बिल्कुल भी ऐसा मत करना कि आपने आठ छोड़ दिया है ना, उसको नहीं लेकर चल रहे हो, वो भैया ना इंसाफी हो जाएगी दोस्त, वो नहीं करना है, क्योंकि वो सोच समझ के ही देगा। इसकी वैल्यू होती है कितनी, इसकी वैल्यू होती है माइनस जीरो पॉइंट थ्री जीरो, ताकि आपका आंसर थोड़ा सा अच्छा पहुंच जाए, कैलकुलेशन में इतनी दिक्कत ना आए। ये एस माइनस वन आएगा, अब यहां पर minus zero point three S, minus zero point three S plus zero point three zero is equal to S.
थ्री जीरो एस बना, एस बना, और यहाँ पर आपका एस कितना बन गया, एस बन गया 0.30 अपॉन में 1.30, ठीक है। अब इसको डिवाइड कर दिया मैंने 1.30 से, 23.51 आ गया, ठीक है, 23.51 के अराउंड आएगा, 23.5 के आसपास अगर आप कहोगे, ठीक है। एक चीज समझ लीजिएगा, ये जो आया है ये इसके अंदर आया है 23.51, ठीक है। मान लो आपसे क्या पूछा जाए, बहुत तगड़ा क्वेश्चन बन जाएगा भाई, आपसे पूछ लिया जाए percentage S character in lone pair, in lone pair of percent, आपसे ये पूछ लिया जाए percentage S character in lone pair of NH3, तो दोस्त क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा? तो भैया टोटल 100 मान लो आप लेकर चल रहे हो, है ना, आप क्या कर रहे हो, अ, 100 में से आपको फिर घटाना है 100 माइनस, ठीक है, यहां पर आपने लिया कितना, 3 है, 23.51, ठीक है, 23.51 यहां पर आप लेकर चल रहे हो, कितना आ जाएगा भैया, इंटू में 3 आपने किया, माइनस 100 आप इसको कर दोगे तो लगभग आपके पास माइनस, अगर आप इसको करते हो माइनस पॉइंट ट्वेंटी नाइन पॉइंट कुछ के आसपास आ जाएगा, 29.4 के आसपास आ जाएगा, ठीक है। एक का निकलता है दोस्त, ये बात ध्यान रखना, एक का निकलता है, वहां से आपने एक का निकाला है, 3 का करना होगा तो आपको 100 में से माइनस करना पड़ेगा। बोलो जी, 100 में से माइनस करना पड़ेगा। कितने लोगों को क्लियर है ये, कितने लोगों को क्लियर है? बिल्कुल ठीक विकास, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बहुत बढ़िया, राजीव, जैकब, कौशल कुमार कुमावत, ट्रिपल के, के के के, रोजी खान, बहुत अच्छे। समझ में आया भाई? क्या मैं उम्मीद कर लूं? एक बार जल्दी से हाँ हूं हाँ हाँ जो भी भेजना है भेजो कि हाँ जी। एक और क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं, आप उसका आंसर कर देना, थोड़ा सा मैं खुश हो जाऊंगा, ठीक है, नींद बढ़िया आ जाएगी भाई। चलिए सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आ चुका था, एक बार आपसे पूछा गया था, पर वो क्वेश्चन में ही गड़बड़ थी और वो मार्क्स टू ऑल मिला था, कईयों को दिखा होगा जैम का PYQ, वो भाई मार्क्स टू ऑल पूछा गया था, ठीक है। क्लियर है भाई? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बोलो जी। देखो क्लियर है, इस तरीके से आपको जाना है। Find the percentage S character in one lone pair of S2, bond angle of S2 is 104.5। अगर आप सही सटीक आंसर कर दोगे, प्लीज जैसे बो-, बोला जा रहा है उस तरीके से जाओ, आंसर ठीक हो सकते हैं, कोई भी बड़ी बात नहीं है। ये बॉन्ड एंगल है कितना, 104.5 डिग्री, 104.5 डिग्री, ठीक है, बिल्कुल भाई, four x four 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 x, ठीक है। जैम इकोनॉमिक्स के बारे में भी सोचा जाएगा ना, ठीक है भैया, लिखा हुआ है percentage S character in one लो, सब कुछ लिखा गया है विकास भाई, सब कुछ लिखा गया है, ठीक है, सब कुछ लिखा गया है। तो हमेशा कैसे जाया जाएगा, ऐसे जाया जाएगा जैसे बताया गया है, cos theta upon S S minus one, ठीक है। कोस 104.5 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी जरा बताएंगे, कितनी होगी दोस्त? कोस यहां पर मैंने ले लिया, कोस 104.5 ले लिया, तो इधर आंसर आ रहा है minus zero point two five upon में S upon S minus one, तो यहां पर 0.25 है, यहां पर एस बन जाएगा, 0.25 बन जाएगा और यहां पर एस बन जाएगा, इधर 0.25 है, यहां पर 1.25 एस बन जाएगा। डिवाइड करो 1.25 से, एस की वैल्यू आपके पास लगभग आ जाएगी 0.20। परसेंटेज में बताना है तो आप कितना बताओगे, 20% बताओगे। यानी कि दोस्त यहां पर जो ये निकलता है ना, ये जो निकलता है वो क्या निकलता है, वो निकलता है कि इसके अंदर कितना प्रतिशत है, तो 20% है। फिर इसके अंदर कितना होगा, 20% होगा। पूरे में एस घूमेगा, है ना, एस भाई एस तो 100 था, एस अकेला 100 था और वो पी से मिला होगा, मगर एस पूरा अपना कंट्रीब्यूशन धीरे धीरे जितना जितना गया, इसमें 20% अगर एस है तो बाकी 80 पी होगा, ठीक है, बाकी 80 इसका पी होगा, बट आपको इसमें बताना है। तो यहां पर 20% एस यहां चला गया, 20% एस यहां पर चला गया, तो भाई इस पूरे दो लोन पेयरों में कितना आ गया, बचा हुआ 60%। मगर वन लोन पेयर में कितना आया भैया, वन लोन पेयर में आंसर आएगा 30%, और आंसर अगर परसेंटेज में पूछा जाएगा तो 30 आंसर होगा, 60 आंसर नहीं होगा। ये तो वही बात हो गई कि मिले दोनों को और आप सोच रहे हो कि सारी जायदाद गुरुजी मेरी ही है। नहीं तो भैया अपनी जायदाद बनाओ, अपनी पढ़ाई वढ़ाई करो बढ़िया से, तसल्ली से, मन लगा के करो, ठीक है जी, मन लगा के करो। बोलो भाई, चलें आगे, कोई दिक्कत कोई समस्या? चलिए आइए ये कॉन्सेप्ट को हम आगे लेकर चलते हैं, इसको खत्म करते हैं। यहाँ पर जल्दी से आंसर कर दीजिए। ये तो मेरे ख्याल से आपका है ना, मतलब कि आप कि 3 बजे आप सो रहे हो, आपको मैंने हटाया ठंड में, आपकी रजाई खींची कि जल्दी से आंसर कर, जल्दी से आंसर कर, तो भी मैं उम्मीद करूंगा कि इसका आंसर ठीक कर दोगे आप।
ठीक है जी, बोलो भाई, देख लो दोबारा बता देता हूं, आपको अगर पूछा जा रहा है तो इस फॉर्मूले से उस एक बॉन्ड में कितना परसेंटेज है वो निकलता है। अगर एक में 20 है तो दूसरे में 20 होगा, पूरे में 100 था। अब देखो भाई 20 इसमें होगा भाई, है ना, तो लोन पेयर में कितना आया, लोन पेयर में आया, टोटल लोन पेयर में कितना आया, टोटल लोन पेयर में यहां पर 100 माइनस 40 कर दिया आपने, यानी कि 60 आ गया। 60% आया कितने में, दो लोन पेयर में, तो भैया एक लोन पेयर में कितना होगा यार, 30% होगा। ऐसे मत बैठ जाना कि सर चारों थे सबको 25-25 दे दो, फिर तो क्वेश्चन ही खत्म हो जाएगा ना, फिर तो क्वेश्चन ही खत्म हो जाएगा। समझ में आई बात? कोर्स लिया वो डिग्री में लेना है, डिग्री में लेना है दोस्त, डिग्री में ही लेना है, रेडियन वेडियन का कुछ नहीं है। ठीक है भाई, क्लियर है? अभी सबको क्लियर हो जाना चाहिए आई थिंक। ठीक है भाई, तो इसका आपने अभी देखा I three नेगेटिव का क्या होता है दोस्त, बी आर थ्री नेगेटिव जैसा होता है। यहां पर आपके पास क्या बना था, 2 बॉन्ड पेयर और 3 लोन पेयर आपका बना था, स्टेरिक नंबर 5 बना था। क्या बनी थी हाइब्रिडाइजेशन, sp3d बनी थी। बोलो जी sp3d यहां पर बनी थी। ClF3 है, यहां पर आपके पास क्या होगा, क्लोरीन है, क्लोरीन है तो भैया यहां पर आपके पास 7 होते हैं, तो 3 बॉन्ड पेयर चले गए, 3 बॉन्ड पेयर प्लस 2 लोन पेयर यहां पर चले गए, यानी कि 5, यानी कि भैया sp3d, और यहां पर ज्योमेट्री कितना आ गया, एस, ठीक है ज्योमेट्री छोड़ो अब, सल्फर है, सल्फर के पास 6 वैलेंस, देखते ही करने का होता है भैया। देखो भाई सल्फर के पास 6 वैलेंस इलेक्ट्रॉन, 16 ग्रुप का है, 6 है, 6 में से 4 ले गया फ्लोरीन, यानी कि 4 बॉन्ड पेयर बना लिए होंगे, बचे 2 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन से एक लोन पेयर बनता है। तो यहां पर आपके पास क्या बना, यहां पर आपके पास 5 बन गया जी, और ये हो गया sp3d। तो कई लोगों को लगा होगा कि अरे तीनों तो sp3d नहीं हो सकते, मगर भाई sp3d ही है भाई। आराम से क्वेश्चन करने का, ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं करने का, सेशन को शेयर करने का, लाइक करने का, मस्त रहने का, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्त? पानी वानी पीते रहो भाई, है ना, ठंड में पानी पीने का, अ, थोड़ा सा कम होता है, मगर फिर भी पीते रहो भाई, ठीक है। उसके बाद ये आपके पास एक क्वेश्चन है, gate 2021 का क्वेश्चन था, gate 2021 का ये क्वेश्चन था।
शेप्स हमेशा निकालने का, है ना, शेप निकालने का हमेशा किस तरीके से करना है, शेप आपको जब भी निकालना है स्टेरिक नंबर, उससे आप ज्योमेट्री, ज्योमेट्री से स्टेरिक नंबर, हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन से ज्योमेट्री, ज्योमेट्री से शेप। आप लोगों को लगता है कि ये नहीं, अभी जो नेट का पेपर हुआ है उसमें भी कई थे आपके जो इसकी तरीके क्वेश्चन है ना, इसकी तरीके से, ठीक है भाई। पोल यूट्यूब पे नहीं कर रहा काम, ठीक है, आ, आप वैसे देख लो, है ना दोस्त, Chemistry टाइम ऐसे देख लो, है ना। जूम करूं भाई, जूम करूं, जूम कर देते हैं भाई, है ना। देखो भाई एन थ्री नेगेटिव, ये ध्यान रख लेना, ये एन थ्री नेगेटिव होता है और ओ थ्री इस तरीके से होता है। ये आ सकता है पेपर में, आया भी हुआ है, एन थ्री नेगेटिव और ओ थ्री। ओ थ्री कैसा होता है, नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर आपके पास पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो ये आपके पास होता है। तो ये आपका पर्टिकुलरली क्या आता है, लीनियर आता है, लीनियर आता है और ये बेंट आता है। अब कई लोगों के कई क्वेश्चन इसके, ये कई क्वेश्चन में बीच में ऐसे थोड़ा सा डाल देता है, ठीक है। तो भाई आपको यहाँ पर शेप पूछा है, अगर किसी को एन थ्री जरूरी नहीं होता कि सब पता हो, कुछ कुछ भी पता हो तो आंसर आ जाता है। सी एल एफ थ्री आपने देखा अभी पीछे ही देखा, यहाँ पर इसके पास क्या होगा, तीन बॉन्ड पेयर होंगे और दो लोन पेयर होंगे, ठीक है। तो ये क्या होगा, पांच होगा, S P three D hybridization होगा, ज्योमेट्री टीबीपी, शेप क्या, टी शेप इसका आंसर होगा। क्या आंसर होगा भाई, टी शेप इसका आंसर होगा। तो यहां पर टी शेप जिस जिसमें है उसको रखो, बाकी को भाई क्या करो, एलिमिनेट करो। ये गया और ये गया। एन थ्री नेगेटिव क्या होता है, लीनियर होता है, तो ये लीनियर दोनों में है। अब आपका इससे हो जाएगा XeOF2, XeOF2 से आपका क्वेश्चन हो जाएगा, ये है XeOF2। कुछ नहीं करना, जीनोन के ऊपर आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेने हैं, आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां पर आपने जीनोन के ऊपर लिए, दो ऑक्सीजन यहां पर चले गए, एक फ्लोरीन और एक फ्लोरीन, एक लोन पेयर और एक लोन पेयर, ठीक है। तो यहां पर आपके पास क्या आया, यहां पर आपके पास आया दोस्त एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, तीन सिग्मा प्लस दो लोन पेयर, यानी कि ये भी क्या बना, पांच बना, और ये भी आपका क्या बन जाएगा, है ना, ये भी आपका क्या बनेगा, ये भी आपका बनेगा S P three D, S P three D, geometry, geometry आपकी क्या, ज्योमेट्री आपकी बनेगी टीबीपी, शेप क्या बनेगा, टी शेप बनेगा, शेप क्या बनेगा, टी शेप बनेगा। आंसर क्या हो जाएगा भैया, पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। क्या आपको ये चीज समझ में आ रही है? समझ में आ रही है तो भैया लाइक करें और आगे बढ़ें, ठीक है। ये छोटा सा क्वेश्चन है, आई थिंक इसमें किसी को कुछ, किसी का भी ये गलत नहीं होना चाहिए, जल्दी से आंसर आना चाहिए इसका।
हाँ बिल्कुल भाई आदित्य, बिल्कुल सब बिल्कुल भाई, बिल्कुल नहीं, ठीक है, सबका निकालने की जरूरत नहीं होती, किसी से आंसर बन जाता है, ठीक है, सबको जानने की जरूरत नहीं है, किसी एक इंसान को समझ जाओ। आदित्य दोस्त, सारे इंसान को मत समझो, किसी एक को समझो और अपना जीवन बढ़िया से काटो, ठीक है, क्लियर है? देखा, बीच बीच में तुम्हें जीवन का ज्ञान भी दे देता हूं मैं। पबजी खेल रहे थे, क्या है ये? फिफ्थ शेल के लिए कौन सा क्वांटम नंबर पॉसिबल ना हो? मुझे ये क्वेश्चन सिर्फ इसलिए लेकर आया हूं ताकि आपका एक कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाए। एन कभी भी जीरो नहीं हो सकता, ये हमेशा zero non equal to zero होगा। एल क्या होगा? Zero to N minus one होगा, ये बात ध्यान रखना। एम एल की वैल्यू कितनी होगी? Minus L two plus L होगी। और यहां पर एस आपके पास क्या होगा? माइनस हाफ से प्लस हाफ, ये दो होगा सिर्फ। ये चार चीजें अगर आपने ध्यान रखी है तो ऐसे क्वांटम नंबर्स के क्वेश्चन आपको कभी भी तंग नहीं करेंगे। अब यहां पर अगर मान लो आपके पास क्या है, एन पांच है। पहली बात जीवन में ना ये नोट अगर नहीं पढ़ते हम तो भैया बहुत चुभता है। आपने पढ़ लिया कि which of the following set of quantum number are possible, possible पढ़ लिया तो आपने देखा एन पांच है, एन पांच है तो उसके लिए एल की वैल्यू कितनी हो सकती है? एल की वैल्यू जीरो से लेकर पांच माइनस एक यानी चार तक हो सकती है, zero one two three four, zero one two three four हो सकती है, यानी कि फोर हो सकती है, ये पॉसिबल है। एल अगर फोर हो सकता है तो एम आपका माइनस फोर से प्लस फोर हो सकता है, तो ये पॉसिबल है। तो भाई ये पॉसिबल है और उसने नॉन पॉसिबल पूछी है, तो ये ए मत करो, ए मत करो, ठीक है, ए मत करो। उसके बाद एन फाइव है, अगर एल जीरो है, याद रखना अगर कभी भी एल जीरो आ जाए तो एल जीरो है तो उसके लिए एम एल तो कितना होगा, जीरो ही होगा, तो ये बात बिल्कुल ठीक है। अब वो कह रहा है कि एन पांच है उसके लिए एल टू हो गया, एल टू हो गया तो भाई उसका एम एल कितना होगा, माइनस टू से लेकर प्लस टू, तो थ्री तो कभी हो ही नहीं सकता, कैंसिल, आंसर आपका आ गया, यही आंसर आएगा नॉट पॉसिबल वाला। ये गलत किसी का नहीं हो सकता। आते हैं भाई, बिल्कुल आते हैं क्वेश्चन, आराम से इसको देखते चलो, आगे चलो भाई, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ जल्दी से, ये क्वेश्चन आपने देखा होगा, कहीं ना कहीं टकरा गया होगा आपको। क्या है इस क्वेश्चन का answer? Following graph shows variation of ionization potential with atomic number in second period, lithium से लेकर नियोन का, है ना। Chemical Bonding में अब ये ले आया हूं मैं गलती से, कोई नहीं देख लो। Value of ionization potential of Na, भाई ये ग्राफ दे रखा है उन्होंने, अगर किसी को ग्राफ नहीं दिख रखा तो वो इस तरीके से उन्होंने ग्राफ दे रखा है, ठीक है। वो कह रहा है कि ये आयोनाइजेशन पोटेंशियल यहां पर है, यहां पर Z है, यहां पर मान लो इधर बैठा है लिथियम, इधर बैठा है बेरिलियम, बोरोन, ठीक है, और यहाँ पर नाइट्रोजन, यहाँ पर ऑक्सीजन और यहाँ पर आपका नियॉन। तो वो कह रहा है कि सोडियम कहाँ पर होगा। अब कई लोग इसको सोचेंगे कि यार ये तो बुक का है, ये तो डाटा हो गया, ये तो नहीं करने का। भाई सोडियम कहाँ होगा? सोडियम को कंपेयर किससे करेंगे? एल आई से करेंगे, है ना, एल आई से करेंगे, एल आई एन ए। तो सोडियम अगर एल आई का आयोनाइजेशन एनर्जी, यहाँ से यहाँ जाने पर आयोनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है? डिक्रीज होता है। अगर डिक्रीज हो रहा है तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आयोनाइजेशन पोटेंशियल लिथियम का ज्यादा होगा, Na से लिथियम का ज्यादा होगा, यानी कि सोडियम तो भाई कंफर्म है लिथियम से भी नीचे रहेगा, यहाँ पर रहना चाहिए सोडियम, तो बिलो लिथियम रहेगा। अब कहेंगे जी जगह नहीं है बिलो लिथियम तो, पर आएगा बिलो लिथियम ही आंसर आएगा। क्या आएगा दोस्त? बिलो लिथियम आंसर आएगा। समझ में आया सभी लोगों को? जल्दी से बता दीजिए, बिलो लिथियम ही आएगा क्योंकि सोडियम की उससे कम होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन है, आ, जल्दी जल्दी से जल्दी इसको करो। इसमें एक कॉन्सेप्ट जस्ट आपको बताना था, ठीक है। The most stable among the following, इनमें से सबसे स्टेबल कौन सा है? बस मुझे इतना बता दो कि सर ये लगाना है यहाँ पर, हम इसमें ये कॉन्सेप्ट लगाएँगे, बस आप इतना बता दो कि हम इसमें ये वाला कॉन्सेप्ट लगाएँगे। जगह ही नहीं थी, ठीक है। कौन सा कॉन्सेप्ट लगाओगे उतना बता दो, कॉन्सेप्ट लगाने वाली बात है और कुछ नहीं है इसमें। भाई hard acid, hard, hard soft acid base यहाँ पर लगेगा, ठीक है, हार्ड सॉफ्ट एसिड बेस यहाँ पर लगेगा, क्लियर है। एच एस ए बी यहाँ पर लगेगा, उसको लगाना ही इंपॉर्टेंट होता है। लिथियम क्या है? हार्ड है, ठीक है, ये हार्ड है लिथियम, और यहाँ पर ये क्या है? हार्ड है, ठीक है। तो हार्ड वाला बंदा हार्ड के साथ ही जुड़ेगा, ठीक है। हार्ड और हार्ड का क्या होगा? स्टेबल होगा। हार्ड एसिड और हार्ड बेस का क्या बनेगा? स्टेबल होगा, ठीक है। कैसे देखना है भाई? कैटायन में आपका छोटा कैटायन हो और ज्यादा चार्ज हो, ठीक है, छोटा कैटायन हो, छोटा कैटायन यहाँ पर हो तो यहाँ पर ये स्मॉल कैटायन है, स्मॉल कैटायन है और ये स्मॉल एनायन है, ठीक है। देखो भाई एसिड में हार्ड कौन होते हैं? स्मॉल साइज, स्मॉल साइज होना चाहिए, मोर चार्ज होना चाहिए। बट यहाँ पर लिथियम होता है भाई हार्ड, ठीक है, लिथियम पॉजिटिव हार्ड है, चार्ज आप इसका कहोगे एक है मगर साइज छोटा है, ठीक है। और सॉफ्ट में, सॉफ्ट कौन होते हैं एसिड? जिसका, अ, लार्ज साइज होगा, लार्ज साइज होगा और लार्ज साइज होगा और लेस चार्ज होगा, ठीक है। तो ये आपका, अ, सॉफ्ट है भाई, एच जी क्या है? सॉफ्ट में है, ठीक है, एच जी प्लस टू यहाँ पर सॉफ्ट में होता है, क्योंकि भाई इसका बेसिकली हम क्या करते हैं ना, चार्ज डेंसिटी देखते हैं। हार्ड में वो होता है जिसकी चार्ज डेंसिटी ज्यादा होती है। अब चार्ज डेंसिटी एक अलग कॉन्सेप्ट होता है, चार्ज डेंसिटी क्या हो? मोर हो।
ठीक है, मतलब एक छोटी सी जगह पे ज्यादा चार्ज होना, ठीक है। और यहां पर soft acid, hard acid, soft acid, soft acid यानी कि चार्ज डेंसिटी यहां पर क्या हो, कम हो, ठीक है। तो इसलिए देखते हैं तो यहां पर, यहां पर क्या हो, लेस हो। बेरिलियम भी यहां पर क्या है, हार्ड है, मगर अब जैसे बेस आपने देखा, बेस आपने देखा तो बेस में आप जैसे फ्लोरीन हो गया, यहां पर हार्ड लिखा और यहां पर आपने क्या लिखा, सॉफ्ट लिखा। हार्ड बेस वो होगा जिसका साइज क्या होगा, जिसका साइज क्या, भाई रीचा राजपूत नहीं चलेगा, है ना, नहीं चलेगा जी, फजान नहीं चलेगा, ठीक है। मतलब यही कॉन्सेप्ट यहां पर मेजर काम कर रहा होता है। स्टेबिलिटी जो बोली जाती है कंप्लीटली आपकी एचएस, अगर थ्योरेटिकल पेपर आया तो हमेशा एचएसएबी के रिगार्डिंग अगर आपने लिखे हैं तो भाई तभी आपका पेपर बढ़िया हो, होगा। समझो एक बात, अगर आप हार्ड सॉफ्ट एसिड बेस के रिगार्डिंग इसमें कॉन्सेप्ट करते हो तभी ये कर आपका जो लैटिस एनर्जी ये सब है वो भी हार्ड सॉफ्ट और हार्ड सॉफ्ट एसिड बेस के ऊपर ही काम कर रहा होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। क्लियर है भाई, समझ गए है ना, ठीक है। तो यहां पर हार्ड बेस कौन होगा, जिसका स्मॉल साइज होगा और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगी, जैसे फ्लोरीन यहां पर आ गया, क्लोरीन यहां पर आ गया, ठीक है। तो यहां पर आपके पास क्या होगा, ये इसका आंसर हो जाएगा, ये स्टेबल होगा, दोनों हार्ड हार्ड है, ये बात ध्यान रखना, हार्ड और हार्ड है, ठीक है। क्लियर है भाई, सेम आपको ध्यान रखना है। बोलो जी, यहां तक डन है। अब इसके बाद अगर हम बात करें, जैसे इसके रिगार्डिंग मैं आपको एक चीज और छोटी सी बता देता हूं, जैसे ये क्वेश्चन आया हुआ था नेट के अंदर आया था, एजीएफ, एजीसीएल, ये भी हार्ड इसके ऊपर ही है, एजीबीआर और एजीआई। जरा मुझे बताओगे, जरा मुझे बताओगे भाई, आ, इनकी सोल्यूबिलिटी इन वाटर है ना, इनकी सोल्यूबिलिटी इन वाटर के बारे में अगर आप बात कर रहे हो, इनकी सोल्यूबिलिटी इन वाटर के ऊपर आप बात कर रहे हो, तो सोल्यूबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, ठीक है, एजीएफ है, AG U plus us is equal to soft soft. <laughs> देखो भाई आप भी सॉफ्ट हम भी सॉफ्ट, ठीक है, तो यहां पर बढ़िया चीज बनना चाहिए, ठीक है। हार्ड हार्ड मतलब सीधी सी बात है ना भाई, देख आप अगर मान लो सॉफ्ट इंसान हो, एक इमोशनल इंसान हो, तो आप चाहोगे कि आपका बॉन्ड बने एक इमोशनल इंसान से, ठीक है। अगर आप इमोशनल नहीं हो, आप नॉन इमोशनल इंसान हो, तो आपका बॉन्ड नॉन इमोशनल के साथ बनना चाहिए, ठीक है। अरे जी कुछ भी हो कोई परवाह नहीं हो भाई। देखो सीधी सी बात है, यहां पर ये होता है क्या, सॉफ्ट, एजी क्या होता है, सॉफ्ट होता है, ये क्या होता है, हार्ड होता है। नेट में आया था ये, ठीक है, सॉफ्ट और हार्ड, तो ये क्या है, स्टेबल नहीं है, नॉट स्टेबल, तो पानी में जाके सबसे पहले अलग होगा। जो चीज स्टेबल नहीं है, अगर दो अलग अलग इंसान जुड़े हुए हैं, जुड़ तो जाएंगे मगर जल्दी ही अब ये सॉफ्ट और हार्ड का बॉन्ड बना हुआ है तो भैया ये इसको दिक्कत होगी। ये दोनों ही क्या है भाई, सॉफ्ट और सॉफ्ट है, तो ये पानी में जान, अब क्योंकि इनका पोलर नेचर है तो पानी में जाएँगे तो पोलर पोलर को डिसोल्व करता है, मगर इसको जल्दी डिसोल्व करेगा। क्यों? क्योंकि यार ये स्टेबल ही नहीं है, नॉट स्टेबल है। तो ये बस वेट ही कर रहे थे कि कोई आए और हमें अलग कर दे, कोई आए और कर दे जी, अलग कर दे। मगर ये भाई साहब दोनों सॉफ्ट सॉफ्ट हैं, इनके बीच में बॉन्ड अलग है, पानी में जाके अलग इनको होना है, इनको पता है, मगर ये धीमा धीमा, मतलब ये आसानी से नहीं होएगी जब तक आप आग ना लगाओ, कुछ गर्म ना करो, ठीक है। तो भाई सोल्यूबिलिटी इससे ज्यादा होगी, ये बात ध्यान रखना। ये स्टेबल है, स्टेबल है जिसके कारण ये not, uh, easily not easily soluble नहीं होता, नॉट इजीली सोल्यूबल, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। एटकिंस में है ये सारी चीजें, ठीक है। आगे चल सकते हैं दोस्त, चलो भाई क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा? सॉफ्ट और हार्ड वाले कपल जल्दी टूट जाते हैं, एसपी भाई की स्टेटमेंट आई है। व्हाट अबाउट बॉन्ड ऑर्डर? भाई क्या किधर बॉन्ड ऑर्डर देख रहे हो आप? जहाँ पर जरूरत हो वो वाला कॉन्सेप्ट लगाओ मित्र, मित्र प्यारे। ये स्मार्ट बोर्ड पे आईआईटी लिखा सिर्फ मुझे दिख रहा है, अरे सलेश भाई सबको दिख रहा होगा, है ना। ये आईआईटी यहाँ पर लिखा हुआ है, है ना, सामने आईआईटी, आईआईटी की दीवार के सामने खड़ा होकर पढ़ा रहा हूँ, रिफ्लेक्शन आ रही होगी आपको, है ना? ये बस आपको बीच बीच में याद दिलाएगा कि ये हेलो एक्सक्यूज मी, इधर इधर जाना है, ठीक है, बस वो चीज है यहाँ पर। Consider the following four xenon compounds, non zero dipole moment पूछा है। किसी भी कभी भी कंपाउंड का डाइपोल मोमेंट पूछे तो आपको उनका स्ट्रक्चर भाई पता होना चाहिए, ठीक है। अब इनको आपको इतनी बार आपके नोटबुक में होगी ये चीजें, आपको बार बार बता चुके हैं, है ना, तो आपको ये पता होगा, है ना, आपको ये पता होगा भाई। एक्स जी एफ टू क्या होता है? लीनियर होता है। एक्स जी एफ टू क्या होता है भाई? लीनियर होता है। ये रहा क्या? लीनियर, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या होगा, ये ऊपर जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है, तो ये एक दूसरे को क्या करेगा? कैंसिल करेगा।
और लोन पेयर अब क्योंकि इसका भी कैंसिल हो जाएगा, ये इधर जा रहा है और इन दोनों का इधर जा रहा है, तो ये कैंसिल कर देंगे, ठीक है, ये वाला भी कैंसिल कर देंगे एक दूसरे को, ये म्यू है, म्यू है, म्यू है, ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसका अल्टीमेटली क्या आएगा, म्यू जीरो आएगा, ठीक है भैया। एक्सी एफ फोर, ये तो क्या होता है, स्क्वायर प्लेनर। अब भाई जिसको इसका नहीं पता तो उसको दिक्कत आएगी भाई, ये क्या होता है दोस्त, स्क्वायर प्लेनर होता है, क्लियर है। तो आपका ये इधर जाएगा, ठीक है, यहां पर ये जाएगा, ये इसको कैंसिल, ये इसको कैंसिल, ठीक है, ये सब एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो इसका भी क्या आएगा, म्यू जीरो आएगा। एक्सी एफ सिक्स के बारे में, ठीक है, एक्सी एफ सिक्स के बारे में अगर मैं आपसे पूछूं तो ये आपको पढ़ाया गया होगा कि जी ये जो होता है इसके लोन पेयर यहां पर ये क्या है, लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं और पार्टिसिपेट करते हैं, लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं और वो भाई स्टीरियोकेमिकली एक्टिव होते हैं, स्टीरियोकेमिकली एक्टिव लोन पेयर होते हैं दोस्त। क्या होता है भैया, स्टीरियोकेमिकली एक्टिव लोन पेयर है, तो इसका स्ट्रक्चर आप डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल बताते हो, मतलब कि वो लोन पेयर जो हैं वो प्रेजेंट भी हैं और बाहर भी आ रहे हैं। तो यहां पर ये लोन पेयर जब बाहर आते हैं तो इधर आप नहीं कह सकते कि इसका डायपोल मोमेंट जीरो होगा, नॉन जीरो डायपोल मोमेंट होगा, तो ठीक है, नॉन जीरो डायपोल मोमेंट इसका आएगा। तो भाई सबसे पहले तो ऑप्शन अगर एलिमिनेट करो, ये वाला गया, ये वाला गया, ये वाला गया, बचा ये, तो यही आंसर होना था। एक्सी ओ थ्री, एक्सी ओ थ्री इस तरीके से होता है, ये रहा, ये रहा, ये रहा। मान लो इन तीनों का यहां नीचे जा रहा है, इन तीनों का यहां नीचे जा रहा है, तो इसका यहां ऊपर जाएगा। ये अगर मान लो म्यू वन है तो रिजल्टिंग इन तीनों का नीचे अलग होगा, तो ये कैंसिल नहीं होगा, म्यू कितना आएगा, नॉन जीरो आएगा, तो यहां पर डी आंसर होगा। क्या आप मुझे बता सकते हो अगर मैं आपसे पूछूं कि एक्सी ओ फोर का डाइपोल मोमेंट जीरो आएगा या नॉन जीरो आएगा? बोलो भाई। एक्सी ओ फोर अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या एक्सी ओ फोर है मेरे पास, तो उसका डाइपोल मोमेंट कैसा आएगा? कुछ चीज मैं आपको दे दूं, एक्सी ओ फोर मैंने आपको दे दिया, P O C L three मैंने आपको दे दिया, ठीक है, क्या होगा? बिल्कुल भाई बिल्कुल Shailesh, you are very very right भाई। क्या होगा यहां पर, ठीक है, अगर मैंने आपको ये दे दिया तो ये क्या है जी, ये है आपके पास जीनोन है, जीनोन यहां पर ऑक्सीजन है, यहां पर ऑक्सीजन है, यहां पर ऑक्सीजन है और इधर ऑक्सीजन है। आपको लग सकता है कि टेट्राहेड्रल का नॉन जीरो आएगा, टेट्राहेड्रल चल ये हो जाए, जैसे ये नेट में आया हुआ है, S I C L four NET के अंदर आया हुआ है।
तो भाई यहाँ पर होता क्या है एक्चुअली में समझिएगा, इसका ऊपर जाएगा, अगर इसका म्यू है, इन सब का क्या है, म्यू है, म्यू है, म्यू है, तो टेट्राहेड्रल समझो ऐसा है, ये ऊपर जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है और तीन नीचे खुले हुए हैं, तीन नीचे खुले हुए हैं, तो जो नीचे खुला हुआ है उसका रिस्पेक्टिवली उतना ही आता है जितना एक का ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर इनका रिजल्टिंग भी कितना आता है, एक्चुअली में ये हो रहा होता है कि ऊपर जा रहा है म्यू और नीचे भी क्या जा रहा है म्यू, तो ये क्या आ जाएगा ओवरऑल आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। बोलो भाई जीरो आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? उसके बाद अगर मैं आपसे बात करूँ POCl3 की, अगर मैं बात करूँ तो अब यार इतना आपको पता होना चाहिए, अगर आपने पहला स्टेप ही गलत कर दिया, इसको बनाया ही गलत, तो वैसे ही क्वेश्चन गलत हो जाएगा। फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस के बाद ऑक्सीजन, ये कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, पाँच वैलेंस इलेक्ट्रॉन, एक ऑक्सीजन, एक क्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, तीसरा क्लोरीन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या होगा, यहाँ पर आपके पास चार सिग्मा होंगे, टेट्राहेड्रल होगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इधर क्या होगा, यहाँ पर ये जा रहा है, मान लो इसका अलग है, म्यू वन माना जाएगा। हमेशा डाइपोल मोमेंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की तरफ होता है, है ना। जैसे अगर चार्ज कोई कह रहा है तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कह रहा है तो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ है। एटम से लोन पेयर की पूछे जाए तो लोन पेयर की तरफ है, क्योंकि डाइपोल जो हमेशा होता है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की तरफ होता है। बोलो भाई, तभी तो आप सीधा बिना सोचे ये कर देते हो, ऊपर कर देते हो, क्योंकि हमेशा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की तरफ डाइपोल मोमेंट होता है। इस बॉन्ड की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऊपर होगी ऑक्सीजन के पास, यहाँ पर इनका अलग आएगा, यहाँ पर इनका क्या आएगा भाई, अलग आएगा, तो ये म्यू क्या आएगा, नॉन जीरो आएगा। तो कृपया करके ना, कृपया करके आप डाइपोल की डायरेक्शन निकाल लेना, है ना, ये ध्यान रखना। समझ में आया भाई? कोई दिक्कत यहां तक, कोई समस्या? आपसे कुछ और पूछ सकते हैं हम? बिल्कुल पूछेंगे जी, बिल्कुल पूछेंगे। एक क्वेश्चन था डाइपोल मोमेंट का और जो मैं लेकर आया था, वो अगर मुझे मिल जाए तो मजा आ जाए ना। जस्ट एक सेकेंड, आंसर कर दो जल्दी से, जल्दी से आंसर कर दो। ये सुवर्ता और शैलेश भाई, आप दोनों का सेंटर भी एक आया क्या? एक दूसरे के बिना आपका मन नहीं लगता है? सो गया क्या? नहीं जी मैं खा रहा था। तू भी खाएगा? मास्टर चीख रहा है, चीखने दो, अपन पेलेंगे यहाँ पर समोसा, समोसा भुजिया।
नीरज कुमार इतना खतरनाक कॉन्सेप्ट नहीं लगाना कि मेरे से ही ऊपर चला जाए कि बॉय पॉजिटिव है गर्ल नेगेटिव है, तो ये डायरेक्शन आप अब देख लो ना, इतना खतरनाक नहीं लगाना। ये जो कॉन्सेप्ट है ये इसके gate के बाहर तक का सफर आपको दे देगा, है ना। ये बॉय पॉजिटिव गर्ल नेगेटिव, ये आईआईटी दिख रही है ना, दिख रही होगी कहीं, इसके बाहर तक का सफर यहाँ इस कॉन्सेप्ट से आप पहुँच सकते हो। इसके अंदर अगर जाना है ना दोस्त, तो भैया ये कॉन्सेप्ट देख लो यार, ठीक है। चलो आओ देखो भाई, यहाँ पर एक चीज समझिएगा, आपके पास क्या है, एन एफ थ्री है। एन एफ थ्री ऐसा होता है, ये रहा फ्लोरीन, ये रहा फ्लोरीन, ये रहा फ्लोरीन, ये रहा लोन पेयर, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, और ये रहा आपके पास क्या, इस तरीके से। क्लियर है, ओ एच टू, क्लियर है भाई, मोए मोए हो जाएगा भाई, सही बात है। देखो भाई, पहली बात तो इन दोनों को ही देख लो, है ना। सबसे पहली बात यहाँ पर अगर आप देखोगे, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन में कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, नाइट्रोजन है, तो ये सब कहेंगे लो जी आप डाइपोल ऊपर की तरफ लो, ठीक है। मगर यहाँ पर क्या है भाई, दो लोन पेयर है, तो दो लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट ज्यादा होता है ना, लोन पेयर का डाइपोल मोमेंट यहाँ पर ज्यादा होगा। दूसरी बात, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट भी ज्यादा है तो चार्ज सेपरेशन भी ज्यादा होगा, क्यू ज्यादा होगा तो डी भी, क्यू ज्यादा होगा तो वैसे ही ज्यादा आएगा। तो इसका आंसर अगर एच टू का पूछा जाए, एच टू का ज्यादा आएगा एन एच थ्री से, ठीक है। अब एन एफ थ्री कहां लाई करेगा, ठीक है, एन एफ थ्री कहां लाई करेगा, ये बात ध्यान रखना भाई। एन एफ थ्री में फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव तो है, बट वहाँ पर उल्टा गेम हो जाता है। उल्टा गेम क्या हो जाता है, लोन पेयर तो ये कह रहा है ऊपर की तरफ जाओ, अब इन दोनों में इलेक्ट्रोनेगेटिव कहां है, ये है, तो भाई यहाँ पर क्या हो जाता है दोस्त, कैंसलेशन हो जाता है। क्या हो जाता है, कैंसलेशन ऑफ डाइपोल हो जाता है। क्या हो जाता है भाई, कैंसलेशन ऑफ डाइपोल हो जाता है। तो सबसे कम होगा इसका आंसर, यानी कि एन एफ थ्री जो होगा ना वो सबसे कम आंसर रखेगा। एन एफ थ्री का आंसर जो होगा भाई सबसे कम होगा, लास्ट में वो रहेगा। तो आंसर क्या आएगा, सी ऑप्शन क्या होगा भैया, सही उत्तर हो जाएगा। क्या आप ये समझ पाए हो? अगर ये समझ पाए हो तो हम आगे चल सकते हैं। चलो भाई आगे चलते हैं जी, है ना, आगे चलते हैं। इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, है ना, इस क्वेश्चन में तो ज्यादा समय आपका नहीं लगना चाहिए। मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी का आया हुआ है क्वेश्चन, बहुत आया हुआ है, ठीक है, बहुत ज्यादा आए हुए हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। अभी जैसे कि भाई यहाँ पर क्या है, आपके पास है ओ टू पॉजिटिव है, ओ टू टू पॉजिटिव है, या फिर ऐसे देख लो भाई, सबसे पहले चौदह इलेक्ट्रॉन वाले का कितना होता है बॉन्ड ऑर्डर, तीन होता है, ठीक है।
ठीक है। NH3 और H2O का, एक तो H2O में लोन पेयर ज्यादा है, लोन पेयर भी आपका डाइपोल की तरफ बढ़ाते हैं, है ना, मतलब लोन पेयर जब होता है तो उसमें चार्ज, ये इलेक्ट्रॉन डाइपोल ऊपर ज्यादा जाएगा, ठीक है, ऊपर ज्यादा जाएगा एक तरीके से, क्योंकि इधर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा कहेंगे, है ना, प्योर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां पर ज्यादा है। दूसरी बात, यहां पर O और H में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा होगा as compare to nitrogen hydrogen, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो इसके अंदर जैसे म्यू होता है ना, Q into D, Q into D, Q कहां से आएगा, चार्ज सेपरेशन से आएगा। तो यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस, भाई ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रो, हाइड्रोजन हाइड्रोजन सेम है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इधर चार्ज भी ज्यादा बनेगा, इसलिए वो आपने लिया H2O, ठीक है। देखो भाई 14 इलेक्ट्रॉन वाले का कितना होता है, 3 होता है। अगर आप 15 की तरफ जा रहे हो, 16 की तरफ जा रहे हो, आप 17 की तरफ जा रहे हो, और आप किसकी तरफ जा रहे हो दोस्त, 18 की तरफ जा रहे हो, और यहां पर आप 13 की तरफ जा रहे हो, 12 की तरफ जा रहे हो, 11 की तरफ जा रहे हो, 10 की तरफ जा रहे हो, तो भाई होगा क्या, यहां पर बॉन्ड एंगल गिरेगा 2.5, 2, 1.5 और 1। सेम यहां पर भी बॉन्ड एंगल गिरेगा 2.5, 2, 1.5 और 1, ठीक है। तो अब आप देखो भाई O2 कितना है, O2 16 इलेक्ट्रॉन है, O2 का इलेक्ट्रॉन क्या है 16। अगर हम बॉन्ड ऑर्डर की वाइज लिखें, O2 कितना है 16 इलेक्ट्रॉन है, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आना चाहिए 2। O2 पॉजिटिव कितना है 15, 15 इलेक्ट्रॉन होगा, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आना चाहिए, इसका बॉन्ड ऑर्डर भाई कितना आना चाहिए 2.5 आना चाहिए, ठीक है। O2 2 पॉजिटिव यानी कि 14 इलेक्ट्रॉन, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आना चाहिए 3 आना चाहिए। O2 नेगेटिव यानी कि कितना 17 इलेक्ट्रॉन, यानी कि बॉन्ड ऑर्डर कितना 1.5 और यहां पर 1। तो अगर बॉन्ड ऑर्डर की मैं बात करूं, सबसे कम O2 2 नेगेटिव, फिर आपके पास सबसे कम क्या हो जाएगा O2 2 नेगेटिव हो जाएगा, देन आपके पास O2 नेगेटिव होगा, देन O2 होगा, देन O2 पॉजिटिव होगा और फिर O2 2 पॉजिटिव होगा। और यही बॉन्ड स्ट्रेंथ भी होगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ भी यही होगी और बॉन्ड एनर्जी भी यही होगी, यानी कि O2 2 पॉजिटिव सबसे आगे आएगा, O2 2 पॉजिटिव सबसे आगे, यानी कि कौन सा ऑप्शन भाई, सेकंड ऑप्शन, ठीक है, सेकंड ऑप्शन यहां पर होगा, ठीक है, यहां पर होगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है जी। बोलो भाई क्लियर है? कितने लोगों को ये समझ में आ रहा है? अगर समझ में आ रहा है तो जल्दी से बता दीजिए कि हाँ जी समझ में आ रहा है। एक क्वेश्चन दिखाता हूं, मैं उम्मीद करता हूं वो क्वेश्चन आपने कर लिया हो अभी तक तो प्रैक्टिस, क्योंकि इतना टाइम हो गया है, वो क्वेश्चन आपने आ, देखा हो। जैम 2023 का क्वेश्चन अगर आप देख पा रहे हो तो ठीक है, बॉन्ड लेंथ अपोजिट, बिल्कुल बॉन्ड लेंथ अपोजिट। दिवाकर दोस्त ऐसे ही कर लो, है ना, पोल यूट्यूब पे नहीं आ रहा इधर अभी, तो ऐसे ही कर लो, है ना। एक बार इसको देखिएगा, अरे भाई साहब इजी ब्रो इजी। दिखा ये क्वेश्चन, दो नंबर का क्वेश्चन आया था, जैसे बताया भी गया आपको, फिर मैं आपको थोड़ा सा यहां पर बता दूं, ठीक है। देखो भाई, इस बार जैम 2023 में, जैम 2023 में तीन क्वेश्चन आए थे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में, जो कि तीनों ही आसान थे। दिस इज द मुश्किलेस्ट, है ना, टफेस्ट, <laughs> सबसे मुश्किल क्वेश्चन था तीन में से, तो वो आपके सामने लेकर आया हूं, ठीक है, ये आपके सामने लेकर आया हूं, इसका आपको आंसर करना है भाई। देखिएगा भाई N2 का मैं आपको बस एक चीज सिखाना चाहता हूं यहां पर कॉन्सेप्ट आपको, अगर N2 आपको ध्यान हो तो यहां पर आपके पास क्या होगा, एसपी मिक्सिंग होगी, एसपी मिक्सिंग होगी, जिसके कारण भाई सिग्मा क्या आ जाएगा, ऊपर चला जाएगा, और पाई कहां जाएगा, नीचे चला जाएगा। यहां पर पाई स्टार, यहां पर सिग्मा स्टार, और ये इस तरीके से आपका बन गया, ठीक है। 14 इलेक्ट्रॉन है, एसपी मिक्सिंग ये करवाएगा, 14 और 14। ए, देखो अगर आपको दिक्कत हो याद करने में कि सिग्मा कब ऊपर जाता है तो ऐसे याद करना, 14 इलेक्ट्रॉन N2 B2 C2 B2 C2 N2 में हमेशा सिग्मा उछल के ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो यहां पर आपके पास क्या है, यहां पर ये क्या है, पाई टू पी एक्स हो गया, पाई टू पी वाई हो गया, और यहां पर सिग्मा टू पी जेड हो गया, यहां पर पाई स्टार हो गया, पाई स्टार हो गया, सिग्मा स्टार हो गया, ठीक है। अब ये तो क्वेश्चन ही नहीं था, क्वेश्चन ये था अगर इससे भी नीचे की बात करें, इससे भी धरती में अगर हम जाएं, है ना, इससे भी भाई नीचे हम जाएं तो यहां पर एक चीज मिलेगी आपको, यहां पर आपको सिग्मा वन एस मिलेगा, सिग्मा स्टार वन एस मिलेगा, और यहां पर आपको सिग्मा टू एस मिलेगा, और यहां पर सिग्मा स्टार टू एस मिलेगा। अब इतना पढ़ रखा है तो ये वाली बात मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूं, सिग्मा जिरेड होते हैं भाई, सिग्मा स्टार और पाई क्या होते हैं, अनजिरेड होते हैं, और पाई स्टार क्या होते हैं, जिरेड होते हैं। इस टेबल को भी घोलकर पी जाना, ये भी कभी ना कभी दिख सकती है, ठीक है, क्लियर है जी, ये भी दिख सकती है। तो यहां पर अगर हम बात करें, उधर अब क्वेश्चन देखिएगा, इमेज अगर भाई क्लियर नहीं है तो मैं माफी चाहूंगा यार, है ना। देखो भाई यहां पर सबसे ये पहला सिग्मा है तो आपने इसको पहला सिग्मा कहा। सिग्मा बॉन्डिंग का क्या होता है, जिरेड होता है। फिर ये पहला क्या है, पहला सिग्मा है और जो कि अनजिरेड है, ठीक है, तो ये सिग्मा स्टार है, तो ये एंटी बॉन्डिंग है, ठीक है, तो इसको आपने अनजिरेड लिख दिया। ये दूसरा सिग्मा है, दूसरा सिग्मा है तो इसको आपने सिग्मा जिरेड लिख दिया। ये दूसरा एंटी बॉन्डिंग है तो इसको दूसरा सिग्मा अनजिरेड लिख दिया। क्योंकि ये पहला पाई है तो इसको आप क्या लिखोगे, वन पाई। अब पाई बॉन्डिंग के क्या होते हैं, जिरेड और अनजिरेड। पाई बॉन्डिंग के होते हैं अनजिरेड, तो यहां पर वन पाई यू आ जाएगा।
यहां पर ये सिग्मा कौन सा आया, पहला सिग्मा आ चुका, दूसरा आ चुका, तो ये तीसरा सिग्मा है, तो ये थर्ड सिग्मा जिरेड का है। फिर ये पहला पाई स्टार आया है तो आपने इसको वन पाई और जिरेड लिख दिया, और इस ये कौन सा है भाई, तीसरी बार सिग्मा आ रहा है तो तीसरा सिग्मा एंटी बॉन्डिंग है तो अनजिरेड आ जाएगा। तो भाई ये इसका एनर्जी ऑर्डर बनता है, ये एनर्जी ऑर्डर बनता है one sigma G one sigma U, इस तरीके से एनर्जी ऑर्डर बनता है। यानी कि अगर आप देख रहे हो वन सिग्मा जी, हाँ भाई क्लियर नहीं है, मैं मानता हूं, बिल्कुल मानता हूं भाई, ठीक है, मैं ये चीज मानता हूं, ये क्लियर नहीं है, ठीक है। हाँ उसने आपसे इस इतना पूछा ही नहीं है, है ना, उसने ये वाला पूछा नहीं है भाई आपसे। अगर हम बात करें, कहाँ गया भाई, उसने ये चीज पूछी नहीं है, ये चीज उसने पूछी ही नहीं है, ठीक है, उसने ये चीज पूछी ही नहीं है, ठीक है, ये वाली चीज पूछी नहीं है, ऊपर वाले सिग्मा और पाई से वो शुरू कर रहा है। आ, ठीक है, एक सेकंड देख लेते हैं उसको, ठीक है भाई। तो आपका सबसे ऊपर क्या जाएगा, थ्री सिग्मा अनजिरेड जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा भाई वन सिग्मा जी, पूछा है भाई, पूछा है one sigma G one sigma U, फिर आपका two sigma G two sigma U, फिर उसके बाद आपके पास क्या आ रहा है, ये सच में ही क्लियर नहीं है भाई, मैं यहां पर लिख देता हूं भाई, है ना, मैं लिख देता हूं भाई one sigma G one sigma G one sigma U, ये मैं उसी पेपर से उठा लाया तो गलती होगी भाई, ये इसके लिए माफी चाहेंगे। Two sigma G then two sigma U यहां पर आएगा, फिर उसके बाद वन पाई यू आएगा, देन उसके बाद आएगा आपके पास थ्री सिग्मा जी, उसके बाद वन पाई जी और उसके बाद आएगा three sigma U. This will be the right answer, ठीक है, ये राइट है भाई, ये राइट है, ठीक है। मिक्सिंग होती है उसका रीजन ये होता है भाई कि इधर अगर आप ये बात ध्यान रखना है ना, अगर किसी को ये जानना है, ये ध्यान रखना, आपके पास B2 हो गया, C2 हो गया और N2 हो गया, यहां पर O2 है, हाउस क्राफ्ट में दे रखा है आपको, यहां वैसे तो सब में ही मिला होगा आपको। यहां पर आपका क्या होता है, एसपी मिक्सिंग होती है दोस्त, इधर एसपी मिक्सिंग होती है, लिख लेना कि सिग्मा उछल के ऊपर चला जाता है, इधर no SP mixing, no SP mixing, यहां पर कोई भी, आप बहुत सारी चीजें पढ़ लेते हो मगर ये बेसिक बेसिक बात आप हल्के में रख लेते हो, और भाई हल्के में अगर रख लोगे तो ये बात ध्यान रखना, इससे क्वेश्चन आता है। आपके जैम में तीन तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, है ना, तीन तीन क्वेश्चन इन बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट से आ रहे हैं, तो समझो ये कितनी इंपॉर्टेंट बात है भाई, है ना। इसको याद, इसको बस थोड़ा ध्यान ही रख लेना, है ना, इसको बस थोड़ा ध्यान ही रख लेना, नो सिग्मा मिक्सिंग। और रीजन ये होता है भाई कि अगर हम बात करें यहां से यहां जाने पर, ठीक है, यहां पर हम कहते हैं एस और पी में भाई इधर ये है आपका टू एस और ये क्या है टू पी है, तो इसमें इतना एनर्जी गैप है। फिर इसके लिए ये टू एस और टू पी का एनर्जी गैप थोड़ा बढ़ जाता है, टू एस और टू पी का एनर्जी गैप बढ़ जाता है, फिर इसके लिए टू एस और टू पी का एनर्जी गैप और बढ़ जाता है, ठीक है। मगर ओ टू और एफ टू के लिए ये टू एस और टू पी का एनर्जी गैप बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, ये टू एस और टू पी का एनर्जी गैप बहुत ज्यादा बढ़ जाता है।
हाई एनर्जी गैप, इसीलिए ये मिक्स नहीं हो पाते। हाई एनर्जी गैप, इसीलिए ये क्या हो नहीं पाते, मिक्स नहीं हो पाते। थर्ड सिग्मा अनजीरेड, क्योंकि वो तीसरा सिग्मा था जो एंटी बॉन्डिंग था। प्रियंका इसको देखो ना आप, ये तीसरा सिग्मा है जो एंटी बॉन्डिंग है, तो थर्ड सिग्मा अनजीरेड हमने लिख दिया भाई, क्लियर है। अब ये एनर्जी गैप इसलिए ज्यादा होता है, तो ध्यान से सुन लो, ये लिखने की जरूरत नहीं है, है ना, लिखने की जरूरत नहीं है, सुन लो भाई। O2 और F2 में क्या होता है, यहां से यहां जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ रहा होता है, कॉन्सेप्ट समझ लो, इधर से इधर जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ रहा होता है। फ्लोरीन का जेड इफेक्टिव क्या है, ज्यादा है, फ्लोरीन का जेड इफेक्टिव क्या है, ज्यादा है, तो वो 2s को अपने पास बुलाता है और बुलाता 2p को भी है, मगर 2s की एक आदत है शील्डिंग करने की, तो जब वो 2s को पास बुलाता है तो 2s उसको ढक देता है, और इस प्रकार से फ्लोरीन का 2p के प्रति थोड़ा लगाव कम हो जाता है, तो वो 2p को इतना नहीं खींच कर खींच पाता, जिसके बीच में इनके अंदर गैप बन जाता है। इन दोनों को कोई बुला रहा था, सीधी सी लॉजिक भाई, रियल लाइफ लॉजिक, इन दोनों को कोई बुला रहा था, 2s को भी कोई बुला रहा था, 2p को भी कोई बुला रहा था। कौन बुला रहा था, इसका न्यूक्लियस, मगर जो करीब था भाई, है ना, जो पहले पहुंच गया, अब पहले पहुंच गया तो भाई उसी का ही लिंकअप हो गया, फिर इन दोनों में दूरियां आ गई, यही सब है भाई, ठीक है, यही सब है। बताओ जी, उम्मीद कर लूं। अब आप ये मत कहना कि सर ये क्वेश्चन भी नहीं दिख रहा, थोड़ा सा टच हो जाएगा ये बात, हर्ट हो जाएगा जी, दिखना चाहिए भाई ये तो। क्वेश्चन को करने लगो जब तो उसके ऑप्शंस जरूर यूज कर लेना भाई, है ना, वो आपको ऐसे पेपर भरने के, पूरा ऐसा भरे, भरने के लिए नहीं दिया हुआ, काम के लिए दिया होता है। जैम 2022 का क्वेश्चन है भाई। दूरियां तो है जी, दूरियां तो है। राहुल भाई क्या कह रहे हो, ठीक है, प्राइमरी वैलेंसी ऑक्सीडेशन स्टेट के इक्वल होता है, है ना, ऑक्सीडेशन स्टेट आपको निकालना होता है बस, इसमें ये होता है भाई, ठीक है। आंसर क्या होगा दोस्त, जल्दी से आंसर कर दीजिए, कहां से क्वेश्चन है ये बता दो बस कि सर ये इधर से क्वेश्चन है। अडक्ट्स क्या होता है भाई, है ना, अडक्ट्स क्या होता है ये एक बार देख लीजिएगा भाई। बैंक, बैंक बॉन्डिंग से तो नहीं है भाई, है ना, अगर बैंक ही हमसे बॉन्डिंग कर ले तो हम ये सब ना मिल रहे हो, है ना, अगर मेरे से बैंक बॉन्डिंग कर ले तो मैं यहां पर आके गा तो नहीं रहा हूंगा। ये बैंक बॉन्डिंग से नहीं भाई, बैक बॉन्डिंग से है दोस्त, तो यहां पर बैक बॉन्डिंग से ये कॉन्सेप्ट है। ब्लैक बॉन्डिंग, क्या बात। <laughs> सर लोगों पे Chemical Bonding था, वरना आपने एसिड बेस जोड़ दिया, मैंने तो पीरियोडिसिटी भी जोड़ दिया। देखो भाई यहां पर क्या होता है, फजान रूल क्या मतलब क्या पी लिया है क्या फजान रूल, तो उसके बिना आंसर ही नहीं करेंगे जी। आपका लिविस एसिड जो एक गरीब है और एक अमीर है, इनका जब कॉम्बिनेशन होता है दोस्त, तो यहां पर बनता है अडक्ट, ठीक है, अडक्ट बनता है। अब आपको स्टेबल अडक्ट तब बनेगा, आपका स्टेबल अडक्ट तब बनेगा, स्टेबल अडक्ट तब बनेगा जब लिविस एसिड भी मोर हो। भाई लिविस एसिड क्या है, जो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करता है। रटो मत, समझो भाई समझो, ये बहुत आसान है, है ना। यस नवीन भाई बिल्कुल ठीक, बहुत बढ़िया, एक सीधा सा कॉन्सेप्ट लगाना था, एक अक्षर का, नाइट्रोजन कैन डोनेट इजीली, बस खत्म, ये कॉन्सेप्ट लगाना था, कुछ ज्यादा नहीं। अडक्ट क्या होता है, जब लिविस एसिड, लिविस एसिड मतलब जिसको इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करने हैं, लिविस बेस मतलब जिसको इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने हैं, ठीक है, Lewis acid electron pair accept और लिविस बेस जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट। तो भाई देने वाला बहुत अमीर हो और लेने वाला बहुत गरीब हो, जब दोनों का कॉम्बिनेशन होगा तो भैया वहां पर आपका क्या बनेगा, बेहतरीन अडक्ट बनेगा, ठीक है। तो यहां पर, यहां पर आपके पास क्या होगा, अब देखो भाई लिविस एसिड यहां पर कॉमन है, बी एच थ्री उन्होंने लिया है। अब इसके साथ आप समझो एक तरफ उन्होंने जोड़ रखा है N M E two, N M E two है, सी ओ है, ओ एम ई टू है और पी, पी आर थ्री है, ठीक है। अब आपको ये तो पता है कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होते हैं, ये सबसे ज्यादा डोनेट करेगा। ओ एम ई क्या करेगा, ओ एन एम ई थ्री है भाई, O N, O M E two क्या करेगा, थोड़ा कम डोनेट करेगा। नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, कम होती है, नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, लेस होती है। तो यहां पर it can donate more, it can donate more, तो ये सबसे ज्यादा देगा उसको, यानी कि देने वाला अमीर है ये, है ना, it can donate more, more Lewis base की तरह एक्ट करेगा। एन एम ई थ्री क्या करेगा, मोर लिविस बेस की तरह एक्ट करेगा, मोर लिविस बेस की तरह एक्ट करेगा। तो भाई सबसे पहले पर एन एम ई थ्री ढूंढ लो, एन एम ई थ्री इन दोनों में है, ये है और ये है, तो ये वाला गया, ये वाला गया। उसके बाद वो कहता है कि भाई एन एम ई थ्री के बाद पी एफ थ्री, अरे ये तो एक्सेप्टर है, ये तो एक्सेप्टर है, तो ये तो हो ही नहीं सकता, ये हो ही नहीं सकता। तो उसके बाद ओ एम ई टू आएगा, फिर सी ओ आएगा और फिर पी एफ थ्री आएगा। ये आपका ऑप्शन आएगा, डी आंसर आएगा। एन वाली बात से, ठीक है। हाँ, सीओ पाई एक्सेप्टर है, उसकी स्टेबिलिटी कम होगी, ठीक है, कम ही है। P R, P F three भी पाई, इन दोनों की पाई एक्सेप्टेंस लगभग कंपेरेबल होती है, लगभग कंपेरेबल होती है, ठीक है, मगर हम इन दोनों से ही डिफरेंशिएट कर पा रहे थे कि कौन ज्यादा डोनेट करेगा, ठीक है। भाई बोलो सभी को ये क्लियर है, जल्दी से हाँ या ना बता दीजिए। और एक बार थोड़ा सा कुछ फायर वायर कर दीजिए ताकि हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, ठीक है भाई। चलो भाई आइए अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं अभी हमें देखने हैं, जो मजा आएगा उनको देखकर, थोड़ा सा समझेंगे, कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, जानेंगे। अ, पहले कुछ और देख लेते हैं, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन बता दीजिए, है ना, ये नेट का क्वेश्चन है, शायद आपको दिखा भी हो, है ना, शायद आपको अभी नेट में पहले दिख गया हो, कहीं किसी ने देखा हो, तो इसका आंसर बता दीजिए। प्लेनर, प्लेनर स्पीशीज कौन है? प्लेनर मतलब वो प्लेनर जिसमें एक ही प्लेन में सब लोग कट जाएँ, समझ रहे हो? प्लेनर का आएगा वो जो एक ही प्लेन में सारे लोग आ जाएँ, जितने भी एटम है, सेंट्रल एटम, सारे साइड एटम, एक ही प्लेन में वो क्या कर जाए, कट जाए, वो होगा आपका क्या, प्लेनर स्पीशीज, ठीक है। जरूरी नहीं है कि ट्राइगोनल प्लेनर मतलब ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है, वो नहीं बोलना, आपको अलग-अलग भी देखना है कि आपको उसके उस पर देखना है, ठीक है। ठीक है भाई, देखो आओ यहाँ पर समझो, जैसे बी आर एफ थ्री है आपके पास, है ना। अब यहाँ पर आप, अ, हम लेकर चलेंगे, मान लो बी आर एफ थ्री, सबके शेप निकालने पड़ेंगे भाई। बी आर एफ थ्री आपके पास क्या है, ये ब्रोमीन हो गया, ऐसा होता है इसका, ठीक है, ये ब्रोमीन होता है, ये फ्लोरीन हो गया, ये फ्लोरीन हो गया, ये लोन पेयर और ये लोन पेयर और ये। तो आपको भाई इतना दिख रहा है, मान लो आपने इतना ले लिया, इसको इमेजिन भी करना है भाई। ये है आपका ब्रोमीन, ठीक है, फ्लोरीन, फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, फ्लोरीन, फ्लोरीन। मैं एक ऐसा प्लेन डाल दूँ, मैं एक ऐसा प्लेन डाल दूँ जिसमें ये फ्लोरीन, ये ब्रोमीन और ये फ्लोरीन कट जाए और ये वाला भी कट जाए, तो ये तो क्या है, ये आपका प्लेनर होता है, ठीक है, ये आपका क्या होता है, प्लेनर होता है। क्लियर है भाई। F C L O two, F C L O two अगर आपके पास है तो भाई ये है क्या भाई, F C L O two है क्या, क्लोरीन है, क्लोरीन के पास एक दो तीन चार पाँच छह सात, एक ऑक्सीजन, और यहाँ पर आपके पास क्या, दो ऑक्सीजन और एक ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पर एक सेकंड रुकिएगा, क्लोरीन है, क्लोरीन तीन चार पाँच छह सात, दो ऑक्सीजन अगर हम इसको ऐसे देते हैं, चार हो गया, ये पाँच हो गया और एक लोन पेयर, ठीक है, इस तरीके से ये रहेगा। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हो ये क्या बना, ये आपका बन गया क्या, थ्री बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर, यानी कि आप इस तरीके से कुछ कह सकते हो भाई, ठीक है। आपको लोन पेयर मैनेज करने हैं भाई, पा-, अ, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन पाँच करने हैं। प्र-, ट्राइगोनल पिरामिडल ये आपका नहीं है भाई, ट्राइगोनल पिरामिडल एक, एक ये क्लोरीन है, इधर ऑक्सीजन, इधर ऑक्सीजन और इधर फ्लोरीन, एक प्लेन में सब नहीं कटेंगे। तो ये पहले गया, ट्राइगोनल पिरामिडल वाले गए, ये वाला गया भाई, ठीक है, उसके बाद ये इधर यहाँ पर भी गया, ये यहाँ पर भी गया, ठीक है। चाहे आप एक्सियो थ्री से भी काट लो, एक्सियो थ्री भी जाएगा। अब यहाँ पर ये है, ये आपके पास क्या होता है? स्क्वायर प्लेनर होता है। ये क्या होता है दोस्त? स्क्वायर प्लेनर होता है। प्लीज इसको ध्यान रखिएगा। इसे क्या कहते हो आप? स्क्वायर प्लेनर। ये क्लोरीन है, ये फ्लोरीन है, ये फ्लोरीन है, ये फ्लोरीन है और ये फ्लोरीन है, ठीक है। ये लोन पेयर है और ये लोन पेयर है, ये इस तरीके से यहाँ पर रहेगा स्क्वायर प्लेनर। उसके बाद अगर हम बात करें XeF5 नेगेटिव, भैया XeF5 नेगेटिव की अगर हम बात करें यहाँ पर इसकी शेप और ज्योमेट्री याद रख लेना जैम वालों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। 5 बॉन्ड पेयर 2 लोन पेयर है ना, 5 bond pair 2 lone pair. Geometry का नाम क्या है? ज्योमेट्री का नाम है पेंटागोनल बाय पिरामिडल। शेप का नाम क्या है? शेप का नाम है भैया पेंटागोनल। शेप का नाम क्या है? पेंटागोनल प्लेनर। शेप का नाम है यहां पर क्या? पेंटागोनल प्लेनर इसका नाम है। यानी कि ये कुछ इस तरीके से रहता है। ये जिनोन हो गया, ये फ्लोरीन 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 हो गया, ऐसे इस तरीके से ही रहता है। एक हाईली प्लेनर स्पीशीज का एग्जांपल है। हाईली प्लेनर इसलिए बोलते हैं क्योंकि सारे के सारे एटम जीनोन और छह के छह फ्लोरीन यहां पर प्लेनर में, ठीक है। बोलो भाई, समझ में आया? समझ में आया या नहीं आया? हाँ आनंद, बिल्कुल स्ट्रक्चर यानी उधर आपको शेप ही लेकर चलना है, शेप ही लेकर चलना है, ठीक है। स्ट्रक्चर में ज्योमेट्री मत लेकर चलना। क्लियर है? डन है। चलिए आंसर बता दिए जल्दी से। एमएसक्यू है भैया, क्या है? एमएसक्यू है। अब ये तो वो चीज है जो अभी क्वेश्चन मतलब ऐसे, अ, वाइवा टाइप के क्वेश्चन हो गए तो, है ना, तो इसको जल्दी से आंसर आना चाहिए। क्या होगा भाई? रिवाइज हो रही हैं चीजें, नोटबुक चाहे Chemical Bonding को साथ ही ले लो, है ना, Chemical Bonding की लोन पेयर को चाहे साथ ही ले लो भाई, है ना। नहीं भाई, लोन पेयर वहां पर नहीं है, एटम आपके प्लेन में होने चाहिए, एटम देखा करो हमेशा। दिल छू गया सर, अरे क्या बात है। C A B B, MSQ का मतलब होता है दोस्त एक से ज्यादा आंसर सही हो सकते हैं, ठीक है, एक से ज्यादा आंसर सही हो सकते हैं, ठीक है। एमएसक्यू का मतलब ही ये होता है, ठीक है। एक चीज ध्यान रखना, एमएसक्यू अटेम्प्ट सबको करने हैं भाई, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। जैसे बाहर आके कोई कहे, आपको पता है एक चीज आपको बताऊं, आपके पेपर में मान लो iit jam वालों पता ही होगा भाई, नहीं पता होगा तो फिर तो गड़बड़ ही है। 30 क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें 10 एमएसक्यू हो गए और 20 एनएटी, बीस एन ए टी, ठीक है, और यहाँ पर तीस क्वेश्चन यहाँ पर हो गए, ठीक है, इसमें नेगेटिव होती है। तो बाहर आके कोई ऐसे कह रहा है कि गुरुजी मैंने साठ में से चालीस अटेम्प्ट कर दिए हैं, अरे भाई ये तो अटेम्प्ट कर दो यार, इसको सारे को अटेम्प्ट कर दो, नेगेटिव ही नहीं है यहाँ पर। उसमें से जो नहीं आ रहा पाँच चार दो तीन एक छोड़ दो, मतलब पाँच छोड़ दो, पाँच नहीं आ रहे तो अगर आपको मान लो पंद्रह ही नहीं आते हैं, ऊपर के तीस में से पंद्रह नहीं आते हैं, फिर तो वैसे ही पेपर हो चुका है आपका, है ना, तो वो तो करना ही नहीं है भाई, ठीक है, करना ही नहीं है वो तो आपको एटलीस्ट बीस पच्चीस अटेम्प्ट रखने ही है, तभी फिर आप अपनी अच्छी रैंक तक पहुँच पाओगे, ठीक है भाई। चालीस नंबर लाके, या आप मान लो पच्चीस कट ऑफ होती है, है ना, पच्चीस मान लो कट ऑफ है, तो सत्ताईस नंबर लाके कुछ भला नहीं होने वाला, ये बात बता दूँ मैं, अगर ऐसा कुछ लाके इसमें नहीं होने वाला तो अपने को लंबा टारगेट रखना है। ये हाइब्रिडाइजेशन के टाइम आपको हमेशा पढ़ाया गया है और आते हैं वही नंबर, आराम से आते हैं, आप बस गलतियाँ मत करना। D S P two hybridization कह दो या एस पी टू कह दो, यहाँ पर D X square minus Y square होता है, प्लस एस होता है, प्लस पी एक्स होता है, पी वाई होता है। इस इनफैक्ट यहाँ पर इसको तो भाई स्क्वायर प्लेनर को तो ये बोला जाता है कि ये जेड एक्सक्लूजन ज्योमेट्री है। ये क्या है? जेड एक्सक्लूजन ज्योमेट्री है भाई, है ना, जेड एक्सक्लूजन नहीं भाई, दुख वुख मत लो, अरे भाई आएँगे विकास भाई, इतने टाइम से तो मैं नाम देख रहा हूँ आपका, तो बहुत टाइम से मेहनत कर रहे हो, नंबर आएँगे यार, ऐसे हवा में नहीं कह रहा, बस आप करना, थोड़ा सा गड़बड़ मत करना, सिली मिस्टेक्स मत करना, बस ये चीज ध्यान रखना, सिली मिस्टेक्स मत करना, नंबर आराम से पचास पचपन प्लस जाते हैं, थोड़ी मेहनत करनी होगी बस। सेफ स्कोर, सेफ स्कोर हर बार अलग होता है भाई, 55 प्लस के आसपास, उसको छोड़ दो, उस सेफ स्कोर वाली बातों को छोड़ दो, जाने दो, उन चीजों की टेंशन मत लो। एस पी थ्री डी है और ये भी एस पी थ्री डी है, इसमें लिखा जाता है ये X square minus Y square है और ये डी जेड स्क्वायर है, ठीक है, तो यहाँ पर डी जेड स्क्वायर प्रेजेंट है। ऑक्टाहेड्रल में तो भाई S P three D two होता है, S P three D two होता है, यहाँ पर D X square minus Y square भी होता है और डी जेड स्क्वायर भी होता है। तो आंसर जो आएगा, आंसर जो आएगा वो आएगा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल एंड ऑक्टाहेड्रल, यानी कि बी एंड सी ऑप्शन क्या होगा भैया, सही जवाब हो जाएगा। देखो आप उस पर अभी मत सोचो कि नंबर कितने आने हैं कितने नहीं आने हैं, बस मैं आपको ये बता रहा हूं कि अगर आप सिली मिस्टेक नहीं करोगे तो आपके नंबर ऊपर पहुंचेंगे। आप पेपर अटेम्प्ट करते वक्त कुछ चीज को जज मत करना कि इससे बाहर क्या होगा, उस टाइम आपके पास सिर्फ ये होना, ये होना चाहिए कि अभी एक स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आया है, एक बॉल आई है, तो उसको आपको करना ही करना है बस, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा मत सोचना।
कि बाहर जाके ये क्या होगा, बाहर जाके उसका आंसर, उसका पेपर कैसा हुआ होगा, कुछ नहीं भाई। बाहर वो क्या सोचेगा, कोई कुछ नहीं सोचेगा भाई, है ना, कोई कुछ भी नहीं सोचेगा, कोई कुछ भी नहीं सोचेगा आप कि कैसा क्या, कुछ नहीं होता भाई। आपको अपना बढ़िया अटेम्प्ट देना है बस, और बढ़िया जाएगा। इतनी मेहनत होती है, लोग आपको आएंगे बेस्ट ऑफ लक बोलने, बेस्ट ऑफ लक बोलने की भाई सबका बेस्ट ऑफ लक लेना, है ना। कोई आपको कहेगा कि ये बढ़िया रैंक आनी चाहिए भाई, बढ़िया रैंक आनी चाहिए, तो उनको भी ले लेना कि हाँ जी ठीक है, बढ़िया आ जाएगी भाई, है ना। अलग अलग रिश्तेदार आपको कॉल कर करके बेस्ट ऑफ लक बोल रहे होंगे, वो कई बेस्ट ऑफ, कई बेस्ट ऑफ लक तो भाई ऐसा भी होता है कि बेटा मेरी नज़र है तेरे पेपर पे, तेरा पेपर है ना, तो उस शादी में नहीं आया था ना, तेरा पेपर है, मेरी नज़र है तेरे पेपर पे। तो ऐसे लोगों को भी रिलैक्स कि हाँ जी आएगा तो बताएंगे, ठीक है। इंडिविजुअल हो भाई, आराम से बढ़िया बढ़िया करते जाओ, ठीक है। हाँ बिल्कुल है भाई, आते तो हैं एमसीक्यू से ही, ठीक है। क्या आंसर होगा? क्वेश्चन क्या कहता है, एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। ऐसे क्वेश्चन कभी मान लो दिख जाएं तो बहुत आसान ही माने जाएंगे। Three S two three P six है। What is the atomic number of the element जो इसके बिलो है, है ना, इसके बिलो है, वो चीज आपको ध्यान रखनी है। देखो भाई यहां पर दोस्त क्या होगा, T S three S two होगा, थ्री पी थ्री होगा, तो जाहिर सी बात है नीचे क्या होगा इसके four S two four P three होगा, और four S two four P three होगा तो ये लोग पूरे भरे होंगे, यानी कि फर्स्ट पूरी भरी होगी, ठीक है, पहला पूरा भरा होगा, पहले में दो होते हैं, सेकंड पूरी भरी होगी यानी उसमें कितने होते हैं two S two two P six यानी कि आठ होते हैं, थर्ड पूरी भरी होगी उसमें कितने होते हैं अट्ठारह, है ना, यानी कि ये सब होगा, तो ये कितना होगा अट्ठाईस, अट्ठाईस और यहां पर छह कितना थर्टी फोर, ठीक है, तो आंसर क्या आएगा थर्टी फोर। फिर भी इससे भी पहले मैं आपको थोड़ी सी और बातें बता देता हूं, है ना। जैसे मान लो आपको ये कह दिया जाए थर्टी फोर आपको एलिमेंट दे दिया, आपको दे दिया थर्टी फोर एलिमेंट दे दिया, ठीक है, एटॉमिक नंबर आपको दे दिया थर्टी फोर, ठीक है, एटॉमिक नंबर दे दिया थर्टी फोर, ठीक है, तो आपसे पूछ लिया ये कौन से ग्रुप का है, इसका ग्रुप नंबर बताओ, ठीक है, इसका ग्रुप नंबर बताओ, इस तरीके से मान लो आपसे पूछ लिया, ठीक है, इस तरीके से आपसे पूछ लिया गया, क्लियर है भाई, इस तरीके से आपसे पूछ लिया गया, तो यहां पर आपका क्या होगा, कुछ गड़बड़ की क्या भाई, कुछ गड़बड़ की क्या दोस्त? अगर इसका ग्रुप नंबर आपसे पूछ लिया जाए, गड़बड़ हुई है भाई कुछ, अट्ठारह, हाँ भाई गड़बड़ तो हुई है। अच्छा ये पाँच है, तैतीस आएगा भैया, पाँच है, ये छः कर दिया था गलती से, तैतीस आएगा भाई, तैतीस ही आएगा, तैतीस आएगा, तैतीस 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 दोस्त, ठीक है। या मान लो आपको चौंतीस भी पूछ लिया तो इसका ग्रुप नंबर क्या होगा, तो भैया थोड़ा सा ये ध्यान रख लेना, ये मैं आपके लिए बना के लाया हूं, थोड़ा सा ये ध्यान रख लेना, है ना। इसको देखो भाई, ठीक है, ये आपके पास है। जैसे अब मान लो आपको वहां पर भी अगर ये चीज ध्यान रखनी है, यहां पर दो दस अठारह छत्तीस चौवन छियासी एक सौ अठारह, ठीक है। कोई आपको कह दे कि भैया 115 एटॉमिक नंबर है किसी का, तो उसका ग्रुप नंबर क्या होगा, तो आपको ये अगर पता है कि 118 यहां होता है तो यहां पर 117 होगा, यहां पर 116 होगा, यहां पर 115 होगा, यानी कि 115, 116, 100, ये आपका कौन सा ग्रुप का हो जाएगा, फिफ्टींथ ग्रुप का हो जाएगा। आप तीन चार चीजें ध्यान रख लो, एक ये जो यहां पर लिखी हुई है ये, ये वाली ध्यान रख लो, और एक ये ध्यान रख लो, ठीक है। मान लो आपको कोई कह दे कि मुझे बताओ एक सौ, मुझे बताओ कि भाई आ, मुझे आप बताओ कि आपका 52 कौन सा होगा, 52 का एटॉमिक नंबर क्या होगा, तो आपको अगर 54 पता है तो यहां पर 53 होगा भाई, यहां पर 52 होगा। आपको किसी ने 84 पूछ लिया तो 84 आपको ये इधर से आप आ सकते हो, ठीक है, 84 इधर से आप आ सकते हो, 85, 86, 52 आपसे पूछा तो आपको सीधा बता देना है क्या ग्रुप नंबर क्या भैया, ग्रुप नंबर कितना, 16। तो भाई चीजें थोड़ी सी अपने लिए आसान करके पहले जाना है, ये ध्यान रखना है, दो दस अठारह छत्तीस चौवन छियासी एक सौ अठारह, ठीक है, क्लियर है भाई, क्लियर है। ग्रुप सिक्स आपसे मान लो कोई कह दे कि मुझे बताओ ग्रुप, आपको कोई कह दे कि मुझे बताओ जी पिचहत्तर नंबर, पिचहत्तर नंबर का कोई है एलिमेंट, वो कौन से ग्रुप में होगा, पिचहत्तर नंबर का कौन से ग्रुप में होगा भाई। तो अगर आपको ये लेंथेनॉइड्स और एक्टिनाइड्स पता है कि सत्तावन से इकहत्तर ग्रुप थर्ड में जा रहे हैं, फिर 89 से 102 ग्रुप थर्ड में जा रहे हैं, तो 71 के बाद 72 फोर्थ से शुरू होता है। ये हुआ आपका क्या, ये हुआ सेवेंटी थर्ड, ये हुआ 74 और ये हुआ 75, ठीक है, ये हुआ क्या 75। तो यहां पर आपका क्या आ गया ग्रुप सेवन। अब इसमें कई जो लोग अभी एकदम जुड़े हैं वो उनको दिक्कत आएगी। आप ये चीज ध्यान रखना, आप ये चीज ध्यान रखना भाई, ग्रुप सेवन होगा भाई, है ना, ग्रुप सेवन होगा, ग्रुप सेवेंटी नहीं होगा, सेवन ग्रुप होगा। आप ये ध्यान रख लो, एक ये बातें ध्यान रख लो दोस्त, और एक ये बातें ध्यान रख लो, इससे आपको हेल्प मिल जाती है। आपको कोई कह दे मेरे को 33 नंबर वाला एलिमेंट बताओ, तो आपको 36 अगर पता है, 36 अगर पता है, यहां पर 35 कर दोगे, यहां पर 34 कर दोगे, यहां पर 33 कर दोगे, तो ग्रुप नंबर कितना आ गया भैया, 15 आ गया या नहीं आ गया, बोलो जी।
आपने किसी और तरीके से भी कर सका तो ठीक है, तो अलग बात है, मगर ये इस तरीके से आपको बताना है भाई, ठीक है, इस तरीके से आपको बताना है। बोलो भाई, कोई दिक्कत, कोई समस्या? मान ले भाई, चलें आगे। चलिए तो ये हो गया है, आगे चलते हैं। कुछ जल्दबाजी मत करना, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है। हाँ, थर्ड ग्रुप में, थर्ड ग्रुप में रखने हैं उनको, उनको थर्ड ग्रुप में, उनका एज सच कोई नहीं है चीजें, ठीक है, उनका एज सच कुछ जगह नहीं है ना आपसे वो पूछे जाएँगे, बट उसको थर्ड ग्रुप में ही बताना है अगर पूछा गया तो। बोलो जी, क्लियर है? क्वेश्चन को आराम से पढ़ना, गलत नहीं होगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया भाई विनय भाई, अगर याद है तो बहुत ही बढ़िया। बोलो भाई, सब ओके है, सब डन है? आंसर क्या होगा जरा बताइएगा, ठीक है, क्या आंसर होगा? पीरियोडिसिटी से आ गया, अभी कोई कहेगा कि Chemical Bonding का डाला हुआ है, हेलो एक्सक्यूज मी सर। हाँ भाई कर लो यार, है ना, मगर आराम से करना। पहली बात ध्यान रखो, उसने क्या पूछा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है। इनकरेक्ट का मतलब गलत, इतनी जल्दबाजी नहीं कि इसे करेक्ट पढ़ लिया जाए। एक एक स्टेटमेंट को उठाना है, एक बार में एक काम करना है। The first ionization potential of aluminium यहां पर है और Mg यहां पर है, ठीक है। एल्यूमिनियम क्या होता है, बोरोन के नीचे होता है, बोरोन होता है two S two two P one, ये होता है आपके पास three S two three P one, ठीक है। या फिर इसको ऐसे लिखो, यहां पर Mg लिखा और यहां पर एल्यूमिनियम लिखा, ये हो गया आपके पास थ्री एस टू और यहां पर three S two three P one. भाई किसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है, किसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है जरा बताइएगा भैया। ये क्या है, ये एक स्टेबल है, है ना, ये एक स्टेबल चीज है, एक हाँ क्या है ये फुल्ली फिल्ड सबशेल है, क्या है ये फुल्ली फिल्ड सबशेल है भाई, सबशेल है। तो इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगी, मोर होगी, मोर होगी यानी कि इसकी लेस होगी। पहला वो क्या कह रहा है, द पहली पोटेंशियल एल्यूमिनियम की सही कम है, तो ये क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट है, तो हमने इसको हटा दिया, ठीक है भाई। पहली करेक्ट है, है ना, करेक्ट स्टेटमेंट है, इनकरेक्ट पूछा है।
उसके बाद आपके पास दूसरा क्या है, second ionization potential. Second ionization potential आपसे पूछा है। सेकंड आयोनाइजेशन पोटेंशियल किस तरीके से करना है, यहां पर देखिएगा भाई, Mg है, Mg का एक इलेक्ट्रॉन निकला तो यहां पर आया आपके पास क्या, थ्री एस वन। अब इसमें से और इसका क्या होगा, किससे कंपेयर किया, Na से कंपेयर किया, तो इसको हटा दो भाई, है ना। सेकंड स्टेटमेंट के लिए Mg लिया है, यहां पर Na है, ठीक है। Na होता है थ्री एस वन और यहां पर होता है भाई थ्री एस टू, ठीक है। थ्री एस वन हो गया, थ्री एस टू यहां पर हो गया, ठीक है। तो इधर आपके पास क्या होगा, इधर आपके पास क्या होगा, यहां से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो यहां पर क्या बन जाएगा, two p six, two s two, two p six यहां पर बन जाएगा। यहां पर अब सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी कंपेयर होगी और इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकला तो यहां पर थ्री एस वन बना, यहां पर सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी। क्या कह रहा है कि भाई सेकंड आयोनाइजेशन पोटेंशियल Mg की ज्यादा है, किसकी ज्यादा है भाई, Mg की ज्यादा है। सेकंड आयोनाइजेशन पोटेंशियल Mg की ज्यादा है, किससे, आपकी Na से। तो ये आपका रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो अभी के लिए हमारा आंसर बी होना चाहिए, मगर हम सी और डी को भी चेक करने जाएंगे, ठीक है। हमारा आंसर बी होना चाहिए, मगर हम सी और डी को भी चेक करने जाएंगे दोस्त, ठीक है। तो अब यहां पर क्या है भाई, यहां पर किस किस को लिया, Na और Mg लिया है, तो वापस से हमने Na ले लिया और यहां पर Mg ले लिया। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थ्री एस वन होती है, इसकी होती है थ्री एस टू। किसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है भाई, इसमें से मुश्किल है, है ना। यहां से यहां जेड इफेक्टिव भी बढ़ रहा है तो इसमें से मुश्किल है, तो इसकी कम होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक, उसने कम ही कहा है। चलो ये भी हो गया। उसके बाद क्या लिया, Mg और Na लिया है, मगर थर्ड लिया है, कोई दिक्कत नहीं है भैया, Na लिया Mg लिया। भाई स्टेप वाइज चलना है, एक बार में एक ही काम हो सकता है, है ना, ये बात ध्यान रखना। इधर आपके पास क्या होगा, यहां पर आपके पास क्या होगा, थ्री एस वन है इसकी और यहां पर क्या है, थ्री एस टू है। इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो यहां पर क्या आया, two s two, two p six आया। इसमें से अब एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो ये क्या हुआ, आई ई टू कंपेयर हुई है, यहां पर ये क्या बना, two s two, two p five बना। अब भाई इसमें से निकालोगे तब थर्ड आयोनाइजेशन कंपेयर करोगे, यहां से निकालोगे तो। इधर आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो यहां पर क्या बना भैया आपका <clears throat> थ्री एस वन बन गया, ये भगवान, two s two, two p six और थ्री एस वन बन गया। ये पहली कंपेयर होगी। अब आपने इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाला तो ये कंपेयर हो गया क्या, आई ई टू कंपेयर हो गया। अब ये आपके पास बन गया two s two, two p six. तो यहां से अब जब आप इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो वो आई ई थ्री होगा। आप मुझे बताओ, आपके पास दो चीज बनी है, एक ये निकालना है इसमें से निकालना है, एक इसमें से निकालना है। भाई किसमें से निकालना मुश्किल है, तो यहां पर आपका इसमें से निकालना मुश्किल है, यानी कि Mg की ग्रेटर है, तो आपका आंसर क्या आएगा, बी आंसर आएगा। आप एक बार खुद सोच के देखो, आपने कितनी जल्दी इसका आंसर किया था, देखते ही आंसर कर रहे थे आप। भाई देखते ही नहीं होगा। एक बार जस्ट बताओगे कि कितने लोगों ने पहले आंसर कुछ किया था, पहले कमेंट किया था जो गलत था, दोबारा सही किया था। जैसे जैसे कोई हैंड रेज का इमोजी बता दो, है ना, मेरे नाम भी नहीं पढ़ पाऊंगा क्योंकि बहुत लोग होंगे जी।
भाई चीजें समझ में आ रही है। आईआईटी पर राज कर, अरे भाई राज क्यों करोगे आप, आईआईटी में चले जाना है बस अपने को दोस्त, आईआईटी में जाना है, अपने मस्त वहाँ पे डिपार्टमेंट में पढ़ना है, कैंटीन में जो बन के सॉरी मैस में जो बनेगा मस्त खाना है, खुश रहना है। आईआईटी में आपको राज करना है, आईआईटी पर राज करने मत चले जाना, ठीक है, उल्टी हो जाएगी बात, ठीक है। आईआईटी में राज करने जाना, आईआईटी पर राज करने जाओगे तो भैया तुम्हारे मास्टर को ही राज करवा देंगे वो फिर। <laughs> ऐसे नहीं भाई, ठीक है, चिल करना बस। समझ में आ रहा है भाई तो भैया लाइक करते रहो और अभी आगे चलो, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, है ना। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन भी, हल्का सा फ्लेवर कोऑर्डिनेशन का भी यहाँ पर आ गया है। क्या आ गया जी, कोऑर्डिनेशन का, अ, फ्लेवर भी हल्का सा आ गया है, ठीक है। क्या कहता है, among the following pairs those in which both species have similar structure. किसका होगा सिमिलर स्ट्रक्चर, ठीक है, किसका होगा सिमिलर स्ट्रक्चर, ठीक है भैया। आईआईटी कानपुर में चार दिन रहा हूँ, पूरे चार दिन रहा हूँ आईआईटी कानपुर में चार दिन। अरे आप दो साल रहोगे भाई, है ना, टाइम लगने दो भाई, प्रेम भाई बिल्कुल टेंशन मत लो, टाइम लगेगा ही आपका यार। तीन मिनट आप देखो, एक बार स्टॉप वॉच लगाना, स्टॉप वॉच लगाओ और तीन मिनट लो, तीन मिनट बड़े होते हैं, आपको ऐसा लगेगा भाई कि तीन मिनट बहुत टाइम लग रहा है। कभी स्टॉप वॉच लगा के करना, दो दो मिनट में हो रहे होंगे क्वेश्चन। देखो भाई यहाँ पर आपके पास क्या है, यहाँ पर आपके पास क्या है भैया, एन थ्री नेगेटिव है। एन थ्री नेगेटिव आपको बताया अभी मैंने दो मिनट पहले कि इस तरीके से होता है, है ना, इस तरीके से आपका होता है, लीनियर होता है, ठीक है। एक्स जी एफ टू क्या होता है, अगर हम एक्स जी एफ टू की बात करें यहाँ पर, ये आपके पास क्या है भाई, जीनोन है, फ्लोरीन है, यहाँ पर लोन पेयर, यहाँ पर लोन पेयर और यहाँ पर लोन पेयर, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या होगा, इधर और इधर, ये भी क्या है, लीनियर है, ये भी क्या है जी, लीनियर है, ठीक है। तो आपका ये तो ठीक है, ए ऑप्शन तो भाई बिल्कुल ठीक है, ए ऑप्शन क्या है, बिल्कुल ठीक है। अगर आपको P T C L four two negative थोड़ा सा याद आ रहा हो, इसको यहाँ पर ले आया अगर मैं P T C L four है ना, इसको अगर मैं यहाँ पर लेकर आऊँ, PtCl4 टू नेगेटिव है, ठीक है, PtCl4 नेगेटिव ट्रांजिशन एलिमेंट है, वीबीटी से जाएँगे, किससे जाएँगे भाई, वीबीटी से जाएँगे, वीबीटी से जाएँगे, PT टू नेगेटिव है भाई, ठीक है, तो टू नेगेटिव है, तो PT प्लस टू यहाँ पर हमने कर दिया, क्या कर दिया दोस्त, PT प्लस टू हमने यहाँ पर कर दिया। PT प्लस टू अगर हम कर रहे हैं तो D8 है, सारे लोग यहाँ पर क्या होंगे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे, सारे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे, तो इस तरीके से आपकी कहानी बन जाएगी। और यहाँ पर आपका जो बनेगा, यहाँ पर आपके पास क्या बनेगा, ये बन जाएगा भैया DsP2 हाइब्रिडाइजेशन, यानी कि क्या भैया स्केयर प्लेनर, यहाँ पर क्या बन जाएगा दोस्त, स्केयर प्लेनर यहाँ पर बन जाएगा। बात करते हैं ICl4 नेगेटिव, ICl4 नेगेटिव आप इससे नहीं जाओगे, वीबीटी से नहीं जाओगे, मेन ग्रुप का एलिमेंट है, कहाँ से जाओगे, कहाँ से जाओगे भैया, आप जाओगे अपनी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी से। यहाँ पर आई नेगेटिव है, XeF4 जैसा ही होता है ये, ठीक है, आयोडीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज यानी कि no valence electron, no valence electron है, तो चार बॉन्ड पेयर, ओ सॉरी आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन हुए, सात होते हैं, एक नेगेटिव यानी कि आठ, ठीक है, तो यहाँ पर चार बॉन्ड पेयर हो गए और चार बचे, वो क्या हो गया, दो लोन पेयर हो गया। तो ये भी क्या बना, sp3d2 बन गया, sp3d2 बन गया, और ज्योमेट्री क्या बनी, ऑक्टाहेड्रल, शेप क्या बना, स्क्वायर प्लेनर। तो ये मिक्सअप क्वेश्चन था, मिक्सअप क्वेश्चन था भैया, ठीक है, और ये नेट का क्वेश्चन है, ठीक है, ये नेट एग्जाम में आया हुआ था, तो आपका ये भी क्या है, ठीक है, बी ऑप्शन भी क्या है, ठीक है। अब वो कहता है ClF2, अब ICl2, देखो भाई ICl2 नेगेटिव और XeF2 सेम है भाई, ICl2 नेगेटिव और XeF2 सेम है। कैसे सेम है भाई, क्योंकि इसके आई नेगेटिव के पास भी आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, जीनॉन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन है और मोनोवैलेंट जुड़े हुए हैं दो दो। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा लीनियर, लीनियर हो जाएगा, ठीक है। और ClF2 पॉजिटिव को अगर आप देखने जाओगे, यहाँ पर अगर मैं ले लूँ क्या, ClF2 पॉजिटिव अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ तो यहाँ पर क्लोरीन है, क्लोरीन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, एक दो तीन, छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए, छह में से दो वहाँ पर चले गए, दो बॉन्ड पेयर प्लस दो लोन पेयर, यानी कि ये क्या रहेगा, ये बेंट रहेगा भाई, वो बेंट रहेगा, ये बेंट रहेगा, क्या रहेगा, बेंट रहेगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, ये आपका क्या होगा, बेंट होगा और वो लीनियर होगा, तो ये आंसर नहीं है, बेंट होगा, क्लियर है। उसके बाद ये क्या होगा, पिरामिडल होता है, ये पिरामिडल होता है, इसका आंसर पिरामिडल स्ट्रक्चर होता है, और ये क्या होता है, प्लेनर होता है, ठीक है, ट्राइगोनल प्लेनर, ट्राइगोनल पिरामिडल और ट्राइगोनल प्लेनर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आएगा भैया, फर्स्ट ऑप्शन आएगा, ए ऑप्शन सही जवाब आ जाएगा, ठीक है। क्लियर नहीं दिख रहा, क्लियर है भाई? पीएचडी और एमएससी एक साथ, वो इंटीग्रेटेड में जाओगे तो वो एक साथ कर पाओगे, मगर मैं आपको सलाह दूँगा सीधा जाओ भाई, है ना, सीधा जाओ भाई, पहले एमएससी करो, एमएससी देखो, ग्रो करो, एमएससी में कुछ सीखो, है ना, क्योंकि अगर आप एक साल एक ही कॉलेज में चले जाओगे, फिक्स कर लोगे कि भाई अपने पाँच छह साल यहाँ पर गए हैं, उससे ज्यादा बेटर है। मेरा भाई पर्सनल ये सजेशन होता है, सबका अलग अलग होता है, कि पहले भाई एमएससी करो, पहले एमएससी करो, इंटीग्रेटेड में घुसने से पहले एमएससी कर लो, ताकि उसमें पता लगे वहाँ पर आपको कि पीएचडी करनी है नहीं करनी है। आज अगर मैं आपसे पूछ लूँ ना, अगर मैं आज आपसे पूछ लूँ कि आपको कितने लोगों को पीएचडी करनी है, तो अगर आपके पास आंसर है ना, तो वो आंसर अभी बदल भी सकता है, है ना। किसी का अगर नहीं है तो हो सकता है वो पीएचडी कर ले जब मास्टर में जाके उसको मजा आने लग जाए प्रोजेक्ट वर्क में, और किसी को अभी से लगना है कि, अ, पीएचडी है उसको ना है ना, मतलब वहाँ पर नहीं बढ़िया लगे, तो भाई आपको पीएचडी करनी है या नहीं करनी है, तो यहाँ पर एक, अ, हमेशा सजेस्ट किया जाता है पहले मास्टर्स जाओ, मास्टर्स में करो, फिर वहाँ पर करना है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, पहले भाई एमएससी करो, हमेशा एक्सप्लोर करो चीजों को, जानो समझो, फिर आगे करो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं भैया, ठीक है, आगे चलते हैं भाई। एक क्वेश्चन आपसे और पूछता हूं बढ़िया सा, इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। यहां पर ये क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर करो। पहले तो मुझे स्ट्रक्चर ही बना के दे दो बस, ठीक है, स्ट्रक्चर ही बना के दे दो, ठीक है, स्ट्रक्चर ही बनाकर दे दो, ठीक है। भाई सचिन भाई ये पेपर में नहीं आएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन नहीं आएगा दोस्त, ठीक है भाई। SnCl2 ये है आपके पास, SnCl2 नेगेटिव है दोस्त, और यहाँ पर है आपके पास SOCl2। अगर आप इसको थोड़ा सा इत्मीनान से देखोगे, है ना, इत्मीनान से यहाँ पर देखोगे तो कैसे आंसर होगा, ठीक है, देखिएगा भाई। SnCl2 क्या है भैया, SnCl2 यहाँ पर आपके पास क्या है, अरे भाई उन्होंने कोई बात में सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछा था सचिन भाई ने। देखो भाई यहाँ पर आपके पास क्या है, ये देखो सल्फर के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है भाई, सल्फर के पास छह होते हैं, एक नेगेटिव है, एक नेगेटिव है तो सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए ना दोस्त, एक वैलेंस, एक नेगेटिव है तो सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए हैं, सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए हैं, सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर हो गए हैं तो यहाँ पर ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा, नाइट्रोजन इधर जाएगा, यहाँ पर क्लोरीन, क्लोरीन कितने हो गए, पाँच हो गए, और यहाँ पर लोन पेयर, ठीक है, ये इस तरीके का इसका स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है।
बोलो जी, इसका क्या स्ट्रक्चर बनेगा? सल्फर है, ऑक्सीजन है, ठीक है, Cl2 है, Cl2 है, और यहां पर क्या बनेगा? लोन पेयर बनेगा। मुश्किल नहीं है ये, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। टेट्राहेड्रल, ठीक है भाई, टेट्राहेड्रल आप उसको बताओगे यार, ये कर सकते हो। सल्फर है, सल्फर के ऊपर यहां पर छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपने दे दिए, एक ऑक्सीजन आपको पता है, फिर आपने क्लोरीन दे दिया, फिर क्लोरीन दे दिया, और फिर आपने यहां पर लोन पेयर दे दिया। ऐसे ही जब आप तीन नाइट्रोजन दोगे तो आपको पता लगने लगेगा कि उसके स्ट्रक्चर ये होगा। अब यहां पर आपसे क्या पूछा है, करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, जिसने इसका आंसर सही अगर वो कर पा रहा है तो भैया बहुत मजेदार चीजें होगी, ठीक है। शुक्रिया भाई हुसैन भाई, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से। मैं उम्मीद करता हूं कि जीवन में कभी ना कभी काम आए भाई पढ़ाया हुआ, ठीक है। शुक्रिया, धन्यवाद। और ये बहुत अच्छा ये मैटर करता है भाई, है ना, आपने लिखा है, thankful, I am thankful for this, ठीक है। चलिए आ जाइए यहां पर, ठीक है। नाइट्रोजन, अब देखो भाई यहां पर क्या होता है, परसेंटेज एस इलेक्ट्रॉन की ही बात है। नाइट्रो, आपको पता है कि भाई ये जो लोग हैं ये परसेंटेज, अगर हम बात करें परसेंटेजेस लवर होते हैं, ठीक है, ये परसेंटेजेस फाइल होते हैं, ठीक है, परसेंटेजेस फाइल होते हैं, परसेंटेजेस क्या होते हैं, फाइल होते हैं, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड सबसे ज्यादा खींचता है, देन लोन पेयर, देन आपका क्या डबल बॉन्ड, ठीक है, देन आपका क्या करता है, डबल बॉन्ड खेलता है, ठीक है। परसेंटेज, प्रेम सिंह बहुत बढ़िया, परसेंटेज एस पे होगा। ये क्या करेगा दोस्त, ये आपका क्या करेगा, परसेंटेज एस खींचेगा, है ना, ये परसेंटेज एस क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। अब लोन पेयर दोनों में है तो लोन पेयर का इफेक्ट हटा दो, तो परसेंटेजेस कहां से कम हो रहा है, यहां से परसेंटेजेस क्या हो रहा है ज्यादा, भाई यहां पर ये ज्यादा खींचेगा तो यहां पर ये ज्यादा डिक्रीज होगा, जबकि यहां पर ये भी खींचेगा परसेंटेजेस करेक्टर, मगर यहां पर कम डिक्रीज होगा। भाई लोन पेयर दोनों में खींच रहे हैं, लोन पेयर दोनों में खींच रहे हैं, तो अगर हम कहें कि इधर इस जगह में परसेंटेज एस क्या है, परसेंटेज एस इज लेस है, is less in S C L bond, तो यहां पर अगर परसेंटेज एस लेस है तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी दोस्त, इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, मोर होगी, ठीक है, बॉन्ड लेंथ मोर हो जाएगी। बोलो भाई क्लियर है भाई? अगर आप सारे क्वेश्चन कर पा रहे हो तृप्ति तो बहुत इनफ है, बायोटेक्नोलॉजी की Chemistry आप आराम से कर लोगे अगर आप ये कर पा रहे हो तो, ठीक है। पर आप, आपको होगा, डेफिनेटली होगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपके स्कोप से बहुत ऊपर चले जाएंगे, तो उसमें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो यहां पर S C L bonds are longer, C option क्या होगा दोस्त, सही जवाब होगा। सी ऑप्शन आपके पास क्या होगा, सही जवाब होगा। कितने लोगों को ये बात समझ में आई है, एक बार बता दीजिए, यस और नो।
निकलेगा भाई, निकलेगा, है ना। आप अभी, अभी का टाइम सिर्फ ये है, कर्म करो, फल बढ़िया मिलेगा। फिलहाल कर्म कर लो भाई, ठीक है। चलिए आंसर बताइएगा, जल्दी से आंसर बताइएगा, इनमें अब टाइम नहीं लगना चाहिए। ये क्वेश्चन, ये नेट का क्वेश्चन है, नेट का क्वेश्चन है, ठीक है, नेट का क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताओ क्या आंसर होगा। नॉन लीनियर एंड आइसोस्ट्रक्चरल, वो नॉन लीनियर भी होना चाहिए और आइसोस्ट्रक्चरल भी होना चाहिए। जो लीनियर है वो तो पहले ही हटा दो भाई, जो लीनियर वाले हैं वो पहले ही हटा दो, जो लीनियर वाले हैं वो पहले ही हटा दो, ठीक है। जैसे कि भाई I three negative, I three negative linear है। देखो भाई ये अगर आपसे आ जाए, ध्यान रखना, X X two negative linear होता है, ठीक है, और एक्स एक्स टू पॉजिटिव क्या होता है भाई, बेंट होता है, ठीक है। तो ये गया आपका, ये वाला गया, ये वाला गया और ये वाला गया। आंसर क्या आया, बी ऑप्शन आया, ठीक है भैया, आंसर क्या आया, बी ऑप्शन आएगा, ठीक है। चलिए अच्छी बात है शैलेश, बढ़िया से, ठीक है। कितनी देर लगी होगी भाई आप अगर ये छोटी छोटी नॉन लीनियर वो कह रहा है ना, नॉन लीनियर, अब चाहे इसको आप देख लो, आई थ्री पॉजिटिव आपका क्या होता है, बेंट होगा भाई, वहां पर आपको कहा है बेंट है। एस सी एल टू आपने ले लिया, एस सी एल टू आपने ले लिया, सल्फर है, सल्फर के पास एक दो तीन चार पांच और छह, क्लोरीन क्लोरीन, एक लोन पेयर भाई, दो लोन पेयर, तो यहां पर आपके पास क्या बनेगा, यहां पर आपके पास क्या बनेगा दोस्त, दो बॉन्ड पेयर बनेंगे गुरुजी, दो लोन पेयर बनेंगे भाई। और यहां पर आपकी ज्योमेट्री क्या हो जाएगी दोस्त, टेट्राहेड्रल हो जाएगी, और शेप क्या, शेप हो जाएगी भैया बेंट। बोलो जी क्लियर है, बेंट यहां पर आपके पास हो जाएगा, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा। अभी भी सी लिख रहे हैं, बताओ जी, अभी भी सी लिख रहे हैं, तो फिर हम यहां पर खड़े ही क्यों हैं। ये चीज ध्यान रखना, ये हेल्प करती है बहुत ज्यादा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डब्बा है, डब्बे में आंसर करना है, कितना नंबर, ठीक है भैया। लाइक कर दीजिए अगर आपको कुछ समझ आ रहा है तो, आराम से इसका आंसर करना, जल्दी मत करना। आई थ्री नेगेटिव लीनियर होता है चीकू दोस्त, है ना, आई थ्री नेगेटिव लीनियर होता है, आई थ्री पॉजिटिव बेंट होता है, आई थ्री नेगेटिव लीनियर होता है, आई थ्री पॉजिटिव क्या होता है, बेंट होता है। बोलो भाई ऐसे कितने लोग हैं जो इस स्पीशीज जैसा आंसर करेंगे, आइसोस्ट्रक्चरल होंगे। तो सबसे पहले तो भैया आपको यह पता होना चाहिए कि ये इसकी ही क्या स्ट्रक्चर है, इसका क्या स्ट्रक्चर है। अब इसमें एबीसीडी आंसर नहीं होगा, है ना, इसमें एबीसीडी आंसर नहीं होगा, इसमें अमाउंट भरनी होगी, डब्बे में आंसर करना होगा। यहां पर ये क्या है भैया, स्क्वायर प्लेनर है। ये क्या है, PtCl4 नेगेटिव है, दिस इज स्क्वायर प्लेनर। ये क्या होगा भैया, स्क्वायर प्लेनर होगा। अब आप इनका निकाल लो, है ना, इनका निकाल लो भैया। देखो जी, XeF4 है ना, वीएसईपीआर में आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए 4 बॉन्ड पेयर 2 लोन पेयर वाली चीजें चाहिए। ये क्या है, जीनोन है। जीनोन के पास 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, 4 फ्लोरीन ले गया, यानी कि 4 बॉन्ड पेयर बन गए। बचे कितने जी, 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन बचे, वो 2 लोन पेयर की तरह रह गए। यानी कि ये क्या होगा, ज्योमेट्री क्या होगी भैया, ऑक्टाहेड्रल होगी। शेप क्या होगी, शेप होगी जी स्क्वायर प्लेनर। बोलो जी यस और नो, शेप क्या होगी भैया, स्क्वायर प्लेनर होगी। आंसर क्या होगा, स्क्वायर प्लेनर इसका होगा। This is 4 bond pair, ठीक है, टेट्राहेड्रल है ये। XeO4 भी क्या है, टेट्राहेड्रल है। ICl4 नेगेटिव, देखो ICl4 नेगेटिव और XeF4, ICl4 नेगेटिव और XeCl4, ये क्या है, सेम ही लोग है, तो यहां पर ये भी क्या है, स्क्वायर प्लेनर है, ठीक है भैया, स्क्वायर प्लेनर है। इसके भी सेम यही बनेगा। आई नेगेटिव मतलब 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। और ये आपका क्या हो गया, ऑक्टाहेड्रल हो गया। ये आपका क्या हो गया, इसका शेप क्या आएगा भाई, 4 बॉन्ड पेयर 1 लोन पेयर, यानी कि सीसा, सीसा इसका आएगा। और आंसर कितना आया, 2 लोग हैं, ये 2 लोग हैं, तो आंसर कितना आ गया, 2 ऑप्शन आपका सही जवाब हो गया। कितना हो गया, 2 ऑप्शन सही जवाब हो गया। बोलो जी क्लियर है, क्लियर है तो बताओ, आगे चलते हैं, ठीक है। ये हमने कर लिया, इसका आंसर क्या होगा, इत्मीनान से करना है ना, इत्मीनान से करना, गलत नहीं होगा भाई। ये क्वेश्चन आपका Chemical Bonding में जो जो बनता था अभी तक हमने सबके ले लिए भाई, है ना। स्ट्रक्चर ज्योमेट्री ले लिया, बेसिक से ले लिया भाई, है ना, बेसिक से इंडेक्स, हाइब्रिडाइजेशन इंडेक्स की बात कर ली, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के क्वेश्चन कर लिए, अलग-अलग क्वेश्चन कर लिए, अलग-अलग टाइप के परसेंटेजेस कैरेक्टर का यूज कर लिया, बॉन्ड एंगल के क्वेश्चन कर लिए। तो यहाँ पर चलिए बहुत अच्छी बात है प्रवत, कोऑर्डिनेशन भी लेंगे भाई, है ना, कोऑर्डिनेशन भी लेंगे, बाद में लेंगे भाई। यार ऐसे ठंडे से मत बैठो, है ना, थोड़ा सा, थोड़ा सा बढ़िया से रहो भाई, है ना, लाइक वाइक करते रहो, कुछ फायर वायर कुछ।
ताकि मुझे भी कुछ एनर्जी आती रहे आपकी तरफ से। बॉन्ड एंगल निकालने के तरीके, पहली, पहला तरीके से ही क्वेश्चन हो जाते हैं दोस्त, पहला, पहले तरीके से ही क्वेश्चन हो जाते हैं, पहले तरीके से। पहला तरीका क्या होता है भाई? पहला तरीका ये होता है कि आप हाइब्रिडाइजेशन देख लो। अगर आपको बॉन्ड एंगल निकालना है, बॉन्ड एंगल निकालना है तो ड्रैगो का सबसे कम होगा, देन आपके बाद एसपी होगा, देन sp2 होगा, देन sp3 होगा। इस तरीके से चीजें चलेंगी भैया। ड्रैगो मॉलिक्यूल कितने डिग्री का बॉन्ड एंगल देगा? 90 डिग्री का देगा। ये कितने डिग्री का देगा? ओ सॉरी, उल्टा हो गया जी, उल्टा हो गया, जल्दी का काम शैतान का काम। sp3, sp2 और sp, है ना, हाइब्रिडाइजेशन से आप चीजें कर सकते हो भाई। यहां पर आपके पास क्या है, 109 डिग्री है, 120 डिग्री है और 90 डिग्री है। क्लियर है भाई? परसेंटेज एस करेक्टर क्या है? परसेंटेज एस करेक्टर हम यहां पर कह सकते हैं कि भैया परसेंटेज एस करेक्टर यहां पर डिक्रीज हो रहा है। इसमें तो है ही परसेंटेज एस करेक्टर ही है ना, परसेंटेज क्या 180, 180, तो परसेंटेज एस करेक्टर यहां पर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, एसपी में है ही परसेंटेज, मतलब 50-50 है ना, 50-50, तो परसेंटेज एस करेक्टर यहां पर क्या है, ज्यादा है। फिर इसमें इस तरीके से है, तैंतीस के आसपास है, इसमें 25 है और इसमें परसेंटेज है ही नहीं, तो पी से बना हुआ है। ठीक है, तो भाई अब यहां पर देखो, यहां पर अगर आप देख पा रहे हो बी एफ थ्री क्या होता है, एस पी टू होता है। ठीक है, sp2 होता है। उसके बाद अगर आपके पास, और ये क्या होता है, ड्रैगो होता है, ड्रैगो होता है। ठीक है, तो आपके पास बी एफ थ्री सबसे आगे होना चाहिए, बी एफ थ्री सबसे आगे होना चाहिए और एच टू एस सबसे पीछे होना चाहिए। उसके बाद इन दोनों में देख लिया, इन दोनों में भाई यहां पर ये है लोन पेयर है, तो आपको ये भी बात बताई गई है। दूसरी कंडीशन आप वो देखते हो, क्या क्या देखते हैं भाई दूसरी कंडीशन में? दूसरी कंडीशन में आप एनबीईपीआर देखते हो। ठीक है, एनबीईपीआर देखते हो दूसरी कंडीशन में, मगर एनबीपीआर यहां पर नहीं लग रही। एनबीपीआर में साइड एटम बड़े बड़े होने चाहिए, साइड एटम यहां पर छोटे छोटे हैं, तो एनबीपीआर तो भाई वैसे ही नहीं लग रही है। तो यहां पर लोन पेयर ज्यादा, बॉन्ड एंगल कम, तो लोन पेयर ज्यादा है, बॉन्ड एंगल कम, यानी कि एन एच थ्री और यहां पर आपका एस आई एच फोर। तो आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा, सी ऑप्शन यहां पर सही आ जाएगा। ठीक है, सी आएगा। ठीक है, सी आएगा। क्लियर है जी? बोलो भाई। लोन पेयर रिपल्शन करेगा, इसको रिपल्शन करेगा तो बॉन्ड एंगल क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। क्लियर है भाई? चलें आगे चले, ठीक है, आगे चलते हैं भैया। ठीक है जी, एक कॉन्सेप्ट ये देख लीजिएगा, है ना, ये वाला वैसे तो आ, देख लो एक बार ये कॉन्सेप्ट क्या होता है ये, ठीक है।
देखो भाई, लिविस एसिडिटी आप अक्सर ये लेकर चलते हो बैक बॉन्डिंग के थ्रू, है ना। लिविस एसिडिटी यहां पर आप लेकर चल रहे होते हो, ये एटकिंस का है, ये कहां से है, एटकिंस से है और नेट में आ चुका है दो बार, एटकिंस बुक से है, ये एटकिन बुक से है, नेट में दो बार आ चुका है। आप लिविस एसिड बैक बॉन्डिंग के थ्रू कहते हो इनवर्सली प्रोपोर्शन है। जैसे मान लो मैंने आपको ये एग्जांपल से पहले मैंने आपको ये एग्जांपल पूछा, बी एफ थ्री है, बी सी एल थ्री है और बी बी आर थ्री है। ध्यान से सुनिएगा, इसकी लिविस एसिडिटी मान लो मैं आपसे पूछ रहा हूं, ठीक है, इसकी लिविस एसिडिटी मान लो मैं, ये आपको पढ़ाया गया है, नेट के टाइम में पढ़ाया गया था ये यूट्यूब पे, अगर नहीं देखा तो आप देख लो। यहां पर भाई क्या होता है, आ, ये बोरोन है, यहां पर ये फ्लोरीन है। ध्यान से सुनो, बिल्कुल इत्मीनान से मेरी बात सुनिए, आपका आंसर बिल्कुल ठीक आएगा। ये क्या है, बोरोन के पास वैकेंट ऑर्बिटल होते हैं, इसके पास लोन पेयर होते हैं। हम कहते हैं जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है ये, तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ठीक है, तो यहां पर आपके पास क्या होगा, ये इधर चला जाएगा, ये लोन पेयर इसको डोनेट करेंगे तो इसकी आ, हम कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्या हो रही है, रिमूव हो रही है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्या हो रही है दोस्त, रिमूव हो रही है, जिसके कारण अगर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी इसकी रिमूव हो रही है, बैक बॉन्डिंग यहां पर ज्यादा है, बैक बॉन्डिंग यहां पर मोर है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी रिमूव हो रही है, तो हम लिविस एसिडिटी इसकी कम बताएंगे। यहां पर अगर बैक बॉन्डिंग का बताएं तो बी एफ थ्री की सबसे ज्यादा, ठीक है। और अगर मैं यहां पर लिविस एसिडिटी की बात करता हूं तो लिविस एसिडिटी भाई बी एफ थ्री है, B F three, B C L three और बी बी आर थ्री यहां पर हो जाता है। मगर ये वाले कॉन्सेप्ट, ये वाली बातें आप इधर लगा सकते हो, आप जीत जाओगे, आपका आंसर क्या होगा, ठीक हो जाएगा। मगर दोस्त यहां पर अगर बात चल रही हो ऐसे लोगों की जो एस आई एक्स फोर है या एस एन एक्स फोर है, बैक बॉन्डिंग इसमें भी होती है भाई, है ना। सिलिकॉन है, सिलिकॉन हो गया, फ्लोरीन हो गया, यहां पर ये वैकेंट ऑर्बिटल डी होगा, फ्लोरीन इसको दे देगा, हाँ फर्दर नहीं हो पाएगी बट इसमें हो रही होगी। बट यहां पर हम कहते हैं, यहां पर हम बैक बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट नहीं लगाते, है ना। ये एटकिंस का एग्जांपल है, एटकिंस का एग्जांपल यहां पर है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। एटकिंस का ये एग्जाम्पल है, एटकिंस में लिखा गया और नेट में आया हुआ है, क्योंकि इनका ऑक्टेट भाई ऑलरेडी पूरा होता है। इनका क्या होता है, ऑक्टेट पूरा होता है। ऑक्टेट पूरा होने के कारण, है ना, ऑक्टेट पूरा होने के कारण इनको बैक बॉन्डिंग की जरूरत नहीं होती है। तो यहां पर आप वो कॉन्सेप्ट नहीं लगाते। यहां पर ऑक्टेट क्या होता है, ऑलरेडी कंप्लीट होता है, ऑक्टेट ऑलरेडी क्या होता है, कंप्लीट होता है, तो बैक बॉन्डिंग की यहां पर जरूरत नहीं होती, जिसके कारण अगर हम इनकी लिविस एसिडिटी देखें तो एन, इन दोनों की लिविस एसिडिटी इन, आ, किसमें होती है भाई, डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ साइड एटम। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा भैया, आंसर हो जाएगा क्या, डी आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। क्लियर है भाई?
अविनाश सर भी यहाँ पर है, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई समस्या? चलिए आइए आगे दोबारा कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। यहां पर आपको ये चीज ध्यान रखनी है, इन लोगों के लिए भाई ऑक्टेट ऑलरेडी कंप्लीट होता है, है ना, इन लोगों का ऑक्टेट ऑलरेडी कंप्लीट होता है, तो यहां पर Lewis acidity electronegativity of side atom की होती है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है साइड एटम के, ठीक है। चलिए आइए अब दोबारा देखिए, आगे चलते हैं, आगे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, ठीक है। देखो भाई इस क्वेश्चन को करिए, यहां पर ये क्वेश्चन अगर आपको दिख रहा हो, सभी लोगों को यहां पर दिख रहा हो, ठीक है। हाँ, obviously back bonding should not be dominate here, क्योंकि वहां पर आ, क्या होता है, वहां पर अगर हम बात करें उधर आपके पास एक तरीके से हम कह सकते हैं ऑक्टेट ऑलरेडी पूरा हो चुका है। क्लियर है भाई? आइए समझते हैं, ठीक है, ठीक है, क्लियर है भाई। मैं ये नहीं कह रहा कि वहां बैक बॉन्डिंग नहीं होगी, है ना, वहां पर बैक बॉन्डिंग नहीं होगी, मैं ये बात नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं डोमिनेट नहीं करेगी लिविस एसिडिटी के लिए, डोमिनेट नहीं करेगी लिविस एसिडिटी के लिए, ये बात मैं आपको कह रहा हूं, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप यहां पर बताएं क्या होगा भाई। सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ भी ज्यादा इसमें अलग से सोचने के जाओगे तो क्वेश्चन गड़बड़ हो जाएगा। यहां पर इसने कार्बन और हाइड्रोजन की बॉन्ड लेंथ पकड़ रखी है, कार्बन और हाइड्रोजन की बॉन्ड लेंथ इसने पकड़ रखी है यहां पर, ठीक है। कह रहा है कि correct order of bond length बताओ, ये D3 है, ये D2 है, ये D1 है, D3, D2, D1, इस तरीके से आपको आंसर करना है। क्या आंसर होगा? ठीक है भैया, क्या आंसर होगा ये, ठीक है, परसेंट कर इसको करो भैया ना, इस क्वेश्चन को करिएगा एक बारी। देखो यहां पर क्या होगा, फ्लोरीन है, फ्लोरीन आपके पास है, फ्लोरीन यहां पर क्या है, परसेंटेजेस हेट है, परसेंटेजेस क्या करता है, हेटर करता है, तो इसके अंदर परसेंटेजेस भेजेगा, परसेंटेजेस करेक्टर क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, और यहां पर दो फ्लोरीन लगे हुए हैं तो यहां पर परसेंटेजेस करेक्टर और ज्यादा बढ़ेगा। तो अगर मैं बॉन्ड लेंथ की भाई बात करूं, अगर मैं बॉन्ड लेंथ की बात कर रहा हूं, bond sorry percentage S character की अगर मैं बात कर रहा हूं, तो परसेंटेज एस करेक्टर सबसे ज्यादा किसमें है, डी थ्री में है, डी टू में है एंड then D one में है। ये परसेंटेज एस करेक्टर का हो गया, बोलो ये परसेंटेज एस करेक्टर का हो गया है। तो अगर मैं यहां पर बॉन्ड लेंथ की बात करता हूं तो बॉन्ड लेंथ जी यहां पर क्या होगी, डी थ्री की सबसे कम हो जाएगी, then D two and then क्या हो जाएगा, डी वन हो जाएगा। डी थ्री की बॉन्ड लेंथ सबसे कम होगी, सबसे कम किसमें है, इसमें है। तो आपने आंसर क्या ले लिया है, सी ऑप्शन क्या ले लिया है, सही जवाब होगा। सी ऑप्शन क्या हो गया भैया, सही जवाब होगा। समझ में आया? बोलो जी, कोई दिक्कत, कोई समस्या, क्लियर है?
सी ऑप्शन सही जवाब होगा। क्या होगा भैया? सी ऑप्शन क्या होगा? सही जवाब होगा। चलिए आगे चलते हैं। ये आपका एमएसक्यू है, जल्दी से इसका आंसर करो, है ना, कुछ क्वेश्चन और बचे हैं फिर हम सेशन को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? यहां पर ये क्या है आपके पास? एमएसक्यू है, एमएसक्यू है, इसका आंसर क्या होगा? कुछ नहीं है भैया ना, ये कुछ भी क्वेश्चन नहीं है, इसका आंसर कुछ ऐसा मुश्किल होना ही नहीं चाहिए। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, अगर आप भूल जाओ तो वो बस आपको रिवाइज हो जाएगा। यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कह रहा है four S two, three D ten और फोर पी फाइव, तो इसको इस तरीके से लिख सकते हो आप। फोर एस टू है यहां पर, ठीक है, और यहां पर आपके पास क्या है भैया, फोर क्या होगा भाई, है ना, फोर एस टू हो गया यहां पर, फोर एस टू हो गया, थ्री डी टेन हो गया, और यहां पर क्या हो गया, फोर पी फाइव हो गया। यहां पर अगर हम आपसे बात करें इधर, ये कौन सा ब्लॉक एलिमेंट है, बाद में बताना कि कितने लोगों ने ये पहले ही आंसर किया था। अगर भाई ये बात करें, डी पूरा है, लास्ट इलेक्ट्रॉन पी में है भाई, फोर पी बाद में भरा जाएगा, है ना, यहां पर हम क्या कहेंगे, फोर पी आपका बाद में भरा जाएगा, थ्री डी पहले पूरा भर देंगे। तो लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें है? लास्ट इलेक्ट्रॉन है जी इन पी में, पी के अंदर है लास्ट इलेक्ट्रॉन। लास्ट इलेक्ट्रॉन भाई यहां पर किसके अंदर है? पी के अंदर है। तो पी ब्लॉक का ग्रुप नंबर कैसे निकलता है? अगर हम पी ब्लॉक का ग्रुप नंबर निकालने जाएं तो भैया इसका ग्रुप नंबर आता है एक्स, है ना, आपका कितना है भाई, यहां पर आपके पास 12 प्लस एक्स हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, 5 है, तो 12 प्लस 5 हो जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा, 7 नहीं होगा ये। 7 तो तब लगता जब ये डी ब्लॉक एलिमेंट होता। डी ब्लॉक एलिमेंट में आप x प्लस वाई करते हो, बोलो जी। 7 तो भाई ये तब होता जब ये आपका थ्री डी फाइव और फोर एस टू होता, यानी कि एम एन, इधर आप x प्लस वाई करोगे, यानी कि, अ, x प्लस वाई करोगे यहां पर, और यहां पर फाइव प्लस टू करोगे यानी कि सेवन करोगे, मगर यहां पर नहीं करोगे, तो बी ऑप्शन होगा। On moving left to right Z effective increases, कोई डाउट ही नहीं है, इंक्रीज होता है। जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो लेस, जेड इफेक्टिव का मतलब होता है लेस होल्ड ऑफ न्यूक्लियस। कैसी बात कर दी गुरुजी, गलत बात। बी एंड सी भाई जैम वालों देख लेना, आपके एमएसक्यू ना यही होते हैं, एक स्टेटमेंट ही फंसाएगा, एक चीज ही गड़बड़ करेगा। आपको कहीं लगता हो कि यार इसमें बाकी स्टेटमेंट तो आसान है, एक ही स्टेटमेंट मुश-, मुश्किल होगी, या मुश्किल के थोड़ी सी टेढ़ी होगी, या अब जैसे मुश्किल नहीं थी, बस आपको इसने उकसाया और आपका आंसर गलत हो गया। इसका क्या आंसर होगा भाई, यहां पर अगर हम यहां पर इसका आंसर देखें, among the following incorrect order, incorrect order यहां पर आपको बताना है, ठीक है।
थोड़ा समय लगता है मगर आंसर सही आएगा इसका। इनकरेक्ट ऑर्डर आपका बताना है, ठीक है। अच्छा इनकरेक्ट पूछी है उन्होंने, सॉरी यार, सॉरी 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 भाई, ये गड़बड़ हो गई है ना। इनकरेक्ट पूछी है, इनकरेक्ट पूछी है दोस्त, ये गड़बड़ नहीं करना भाई, है ना। देखो जी, है ना, दो घंटे बीस मिनट के बाद दिमाग ऐसा हो गया। इनकरेक्ट भाई पूछी है तो भाई इनकरेक्ट तो आपका ए एंड डी होगी भैया, ए एंड डी होगी। गुरुजी पानी पियो, गुरुजी कॉफी लाओ भाई। यही है जी, यही है। हमारी भी आँखें थोड़ी सी कभी कभी धोखा हो गई है ना, कमजोर है, चश्मा लगा हुआ है थोड़ा सा, ठीक है, ठीक है जी, ए एंड डी होगा। क्योंकि मैं ये पचास बार इसीलिए बोलता हूं कि इनकरेक्ट पढ़ लेना, क्योंकि कई बार जी हेलो अपना ही गड़बड़ हो जाता है, तो इसीलिए मैं बार बार कहता हूं इनकरेक्ट देखना, है ना, इनकरेक्ट देख लेना, तो यहां पर ध्यान रखना, ठीक है भाई। हाँ <laughs> ठीक है, मोए मोए कॉन्सेप्ट हो गया जी, मोए मोए। आंसर क्या होगा भैया, आंसर क्या होगा भाई? ठीक है, क्या आंसर होगा? उम्र का दोष, अरे भाई इतनी उम्र नहीं हुई है, है ना, उम्र का दोष है। देखो भैया पढ़ लेना कि यहां पर ये जो सिंबल लगे हो ना, इनको भी थोड़ी सी इज्जत दे देना। थर्ड पूछ रहा है, फर्स्ट पूछ रहा है, है ना, थोड़ा सा इसका ध्यान रख लेना। तो यहां पर आपके पास क्या है भैया, बेरिलियम है। यहां पर आपके पास क्या है जी, बेरिलियम है, और यहां पर आपके पास क्या है, बोरोन है। बेरिलियम अगर आप देखोगे तो ये टू एस टू होता है, ये two S two two P one होता है। एक्सपेक्टेड होती है बोरोन की ज्यादा होनी चाहिए क्योंकि जेड इफेक्टिव बढ़ता है, मगर क्योंकि ये स्टेबल हो जाता है तो बेरिलियम की ज्यादा होती है। तो पहली आयोनाइजेशन एनर्जी उसने पूछा है तो पहली इसी की ज्यादा है, मगर भाई इस बार इनकरेक्ट अपन ने क्या है जी पढ़ लिया है, तो ये आंसर सही नहीं है, ठीक है। उसके बाद एमजी, एमजी है आपके पास। देखो भाई अगर हम बात करें एमजी की बारे में, हम यहां पर बात करें तो एमजी और बेरिलियम में है ना, एमजी और बेरिलियम में आप सीधी सी बात है एमजी ले लो और बेरिलियम ले लो, तो एमजी और बेरिलियम में तो ये सीधी सी बात है ना कि बेरिलियम ऊपर रहता है, बेरिलियम ऊपर रहता है और सेम ही कंपेयर करवा रहा है। तो भाई नीचे जाने पर आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, डिक्रीज होती है, क्योंकि बेरिलियम की ज्यादा होगी, नीचे जाने पर डिक्रीज होती है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। ये यार क्वेश्चन का मोए मोए हो रखा है, है ना, क्वेश्चन का हो रखा है भाई, B A C B D आ गया है, ठीक है।
तो इनकरेक्ट ही करेंगे भाई, है ना, इनकरेक्ट ही पूछे, इनकरेक्ट पूछेंगे तो ये हमारा आंसर नहीं है अभी, ठीक है। तो ये आपकी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, बेरिलियम की ज्यादा होगी, ठीक है। उसके बाद हम आए सोडियम पे, सोडियम हमने देखा और एमजी हमने देखा। सोडियम क्या कहता है, थ्री एस वन है और ये है आपके पास थ्री एस टू, मगर इससे हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो यहां पर बना टू पी सिक्स और यहां पर two S two, two P six और यहां पर आपके पास क्या बना, थ्री एस वन बना, ठीक है। अब आप इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालोगे, अब आप इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो यहां पर भाई किसकी ज्यादा होगी, सोडियम की ही ज्यादा होगी, तो ये बात ठीक है, सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी इसी की ज्यादा होगी और नाइट्रोजन की ज्यादा होती है सेकंड इससे, तो ये भी ठीक है। इनकरेक्ट आपका सी ये है जो मतलब दूसरे पे है, तो यहां पर आपका है सी इधर, ठीक है, मतलब कि देखा जाए तो सी, ठीक है, सी ही करेंगे, ठीक है, क्लियर है। बस भाई खत्म होने वाला है, ये दो घंटे का ही था, बस थोड़ा सा क्वेश्चन कुछ रह गए थे तो वो करवा दिए, बस जी इसको खत्म करते हैं। समझ में आया? यहां पर सेकंड पूछा था, ठीक है, यहां पर सेकंड पूछा था और ये एमजी और इस तरीके से हमने इसको कर लिया, ठीक है। हमने आगे चलते हैं, क्या है क्वेश्चन, जल्दी से पढ़िए, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर कर दीजिए। क्लियर है भाई, ठीक है। पानी पूरी खा लेना भाई, है ना, हम भी जाएंगे खा लेंगे पानी पूरी, कुछ थोड़ा सा देख लो भाई। यहां पर वो क्या कहता है, एनएटी है, आंसर आएगा H three P O three. H three P O three अगर हम यहां पर देखें, ये फॉस्फोरस है तो इसका स्ट्रक्चर ये होता है भाई, ठीक है, इसका स्ट्रक्चर ये होगा, ओ एच यहां पर है, ओ एच यहां पर है, ठीक है, और यहां पर क्या है, हाइड्रोजन है, ठीक है, ये इस तरीके से आपका है। क्लियर है भाई? आपसे क्या पूछा है, सम पूछा है, ठीक है, सम पूछा है आपसे। लोन पेयर कितने हैं भाई, lone pair, X is number of lone pair, तो एक्स आ गया आपका जीरो। वाई क्या है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितना है, वन है, तो वाई कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है, वाई आ गया वन। जेड कितना है, नंबर ऑफ सिग्मा। अब नंबर ऑफ सिग्मा कितना है भैया, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा, ठीक है, चार सिग्मा।
ये वाला पाँच सिग्मा, ये वाला छह सिग्मा, तो टोटल छह सिग्मा यहाँ पर है, तो यहाँ पर कितना आएगा, सिक्स यहाँ पर आएगा। बोलो भाई क्या होगा भाई, वो भी देखना पड़ेगा, ओ एच वाला भी तो देखोगे, ओ एच वाला भी तो देखोगे, यानी कि zero plus one plus six, यानी कि क्या आंसर आएगा भैया, सात आंसर आएगा। क्लियर है जी, मान ले बात आपकी, सात इसका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, ठीक है भैया, आगे चलेंगे। इसका एक बार बता दीजिएगा, यहां पर अगर हम बात करें इसका क्या आंसर होगा, ठीक है। The pair of compound having same hybridization, NET का क्वेश्चन है यहां पर, है ना, ठीक है भाई। अच्छा एक सेकेंड, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, हाँ जी। अगर हमें लोन पेयर गिनने होंगे तो भाई इसके भी गिनने पड़ेंगे, ठीक है ठीक है भाई, जस्ट सेकेंड। अगर हम पूरे का गिन रहे हैं, वेयर एक्स is number of, ठीक है, तो भाई आपको लोन पेयर यहाँ पर गिनने पड़ेंगे। क्लियर है भाई, यहाँ पर आपको लोन पेयर दो दो लोन पेयर यहाँ पर है, इसके लोन पेयर गिनने पड़ेंगे। अगर आप पूरे का गिन रहे हो तो बिल्कुल ठीक है, इसके लोन पेयर गिनने पड़ेंगे, यानी कि लोन पेयर भी यहाँ पर कितने हैं, छह लोन पेयर है, तो यहाँ पर तेरह होगा, ठीक है। लोन पेयर भी गिनने होंगे, अगर आप ऑक्सीजन का वो बॉन्ड गिन रहे हो तो लोन पेयर भी गिनने होंगे, ठीक है। तेरह आएगा भाई, thirteen will be the right answer, क्योंकि पूरे मॉलिक्यूल का अगर वो पूछ रहा है तो इस तरीके से आपका इसका आंसर आएगा, थर्टीन आंसर आएगा। लोन पेयर आपको उसके भी गिनने होंगे। ऑक्सीजन के पास यहाँ पर अगर ऑक्सीजन के पास छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, एक हाइड्रोजन ले गया यहाँ चला गया, तो यहाँ पर इस तरीके से आएगा। क्लियर है भाई, चलें आगे, तेरह आएगा, ठीक है। हाँ हाँ ठीक है भाई, उमा शंकर जी कोई बात नहीं भाई ना, गुस्सा मत हो भाई। चलिए सेम हाइब्रिडाइजेशन का आंसर बताइएगा, सेम हाइब्रिडाइजेशन यहां पर किसके अंदर होगी, ठीक है, सेम हाइब्रिडाइजेशन यहां पर किसके अंदर होगी, क्लियर है जी। सेम हाइब्रिडाइजेशन यहां पर आपको किसके अंदर होगी, ठीक है। एक्स एफ सिक्स की हाइब्रिडाइजेशन अगर आप पहले तो ये देख लो भाई, ऐसा ही है, सिलिकॉन के ऊपर दो नेगेटिव है, यानी कि छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन, या कि यहां पर क्या बन रहा है, छह बॉन्ड पेयर बन रहा है, तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई है, S P three D two बन रही है। यहां पर हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई है, S P three D two hybridization यहां पर बन गई है, ठीक है। इधर अगर हम बात करें, यहां पर आपके पास क्या है, छह बॉन्ड पेयर है प्लस वन लोन पेयर है, तो यहां पर अगर हाइब्रिडाइजेशन देखेंगे तो ये S P three D three बनती है, ठीक है, तो ये आंसर नहीं है। N I C L four two negative, यहां पर ये क्या है, एन आई प्लस टू है मगर वीक फील्ड लिगेंड है, तो ये डी एट बनेगा मगर वीक फील्ड लिगेंड है, तो यहां पर आपका क्या बनेगा, टेट्राहेड्रल बनेगा, एस पी थ्री बनेगा। है यहां पर क्लोरीन भी वीक फील्ड लिगेंड बट है ना, यहाँ पर अगर हम बात करें, इधर क्लोरीन भी वीक फील्ड लिगेंड है, बट पीटी क्या है, पीटी एक प्लेटिनम के साथ सारे ही लिगेंड क्या रहेंगे, स्ट्रॉन्ग रहेंगे। तो ये क्या बनेगा आपका DSP2 की तरह बिहेव करेगा, तो हाइब्रिडाइजेशन इनकी भी अलग है। NiCO4 अगर आप लेते हो, कोऑर्डिनेशन Chemistry का है ये, NiCO4 टेट्राहेड्रल होता है और sp3 हाइब्रिडाइजेशन इसकी होती है। D10 सिस्टम होता है, Ni0 होता है ये, D8S2 होता है, कन्वर्टेड D10 बन जाता है तो sp3 रहेगा यहाँ पर। और XeO2F2 की अगर मैं बात करूँ तो ये जीनोन है, जीनोन के पास एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, फ्लोरीन और लोन पेयर, यानी कि कितना रहा, चार बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर। तो इसका क्या रहेगा, इसका आपके पास sp3d रहेगा, तो ये भी नहीं है। यहां पर देखिएगा ये भी D7 है, वीक फील्ड लिगेंड रहेगा, ये भी D7 ही रहेगा। इन दोनों की हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगी, sp3d2 आएगी, है ना, sp3d2 आएगी। तो आंसर क्या आएगा आपका, फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर आएगा। फोर्थ ऑप्शन क्या आएगा, सही जवाब आएगा। क्लियर है भाई, फोर्थ ऑप्शन क्या होगा जी, सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है भाई। तो ये थी आपका आज का सेशन, ठीक है। यहाँ से हमने चीजें शुरू की थी ऊपर से, ये फिर से दोबारा आपको एक चीज बता रहा हूँ, है ना, जो जो चीजें सोच रहे हो, जो जो चीजें करनी है, वो चीजें सब अचीवेबल होती है। आपको एक चीज ये ध्यान रखना, आपको जितना लगता है, है ना, आपको जितना लगता है उससे ज्यादा कैपेबल होते हो आप करने के लिए, है ना। आपको लगता है कि अगर गलतियां बहुत ज्यादा हो रही है तो वो पेपर में गलतियां कम होगी। अगर आपको लगता है कि याद नहीं आ रहा तो पेपर में भाई याद आएगा। पढ़ा हुआ पढ़ा हुआ कभी भी बेकार नहीं जाता, घूम फिर के कहीं ना कहीं आपको हेल्प करता है। लिख के ले लो, लिख के ले लो, कभी ना कभी आपको हेल्प करेगा। आपको लगेगा भाई कि थोड़ा बहुत भूल रहे हैं, ठीक है, मगर याद आएँगी चीजें, और सबके साथ होता है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो कृपया करके जी अपनी मेहनत करो, है ना, मेहनत करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, मस्त रहो, खुश रहो और पढ़ते रहो, स्वस्थ रहो भाई। सबसे ज्यादा जरूरी तो है भाई स्वस्थ रहना। स्वस्थ रहोगे तो ज्यादा चीजें बढ़िया रहेंगी, ठीक है। ठंड बढ़ रही है भाई, तो उस में अपना ध्यान रखना है, ठीक है। आई होप आपको चीजें समझने, समझ में आएगी, ठीक है। पेपर में देखो ध्यान आएगा, आपको लगता है कि कुछ चीजें हम भूल रहे हैं मगर पेपर में वो चीजें ध्यान आती हैं, ठीक है जी। तो अपने ऊपर थोड़ा ट्रस्ट करो, बिलीव करो भैया, जो मेहनत की है उसको, उस मेहनत का मेन तो काम यह है कि एंड में आप कितना कॉन्फिडेंस रखते हो, है ना, एंड में आप कितना कॉन्फिडेंस रखते हो वो बहुत ज्यादा जरूरी होता है भाई, ठीक है। क्लियर है भाई, ठीक है जी।
भूख, मुझे भूख नहीं लगती है भाई, देखो इसका मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, है ना, ठीक है, ये मेरे स्कोप से थोड़ा सा बाहर है, ठीक है। सब याद होता है भाई, जब क्वेश्चन सामने आते हैं तो क्या क्वेश्चन आप करते हो या नहीं करते हो। ऐसे बैठे बैठे मैं भी कुछ याद करने लग जाऊं तो मुझे भी याद नहीं आएगा, बट वो जब चीजें सामने आएंगी तो वो चीजें आपको पता लग जाएंगी भाई, ठीक है, क्लियर है भाई। पीडीएफ मिल जाएगा, प्लानर भी मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा भैया, ठीक है, सब कुछ मिल जाएगा, प्लानर आपको मिल जाएगा, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। उसमें आप पूरा आपको सारा डिटेल मिल जाएगा कि कब कब क्या क्या चलने वाला है, ठीक है। विच भाई इलेवेंथ क्लास का नहीं पता सेंटा भाई, है ना, यहाँ पर, ठीक है, इलेवेंथ क्लास का आइडिया नहीं है। चलिए जी, ध्यान रखिए, बहुत सारा धन्यवाद इतना समय देने के लिए, बहुत सारा प्यार। बस उम्मीद करूंगा चीज़ों को आप रिवाइज कर रहे हो और अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रख रहे हो। क्वेश्चन अप्लाई यहाँ पर आप करेंगे, चीज़ों को रिवाइज करते रहो, बैठकर अकेले में पढ़ो, सेल्फ स्टडी करो, खुद से पढ़ना थोड़ा बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अकेले बैठकर पढ़ना पड़ेगा भाई, है ना, बहुत बार पढ़ना पड़ेगा, बार बार चीज़ें देखनी पड़ेगी। और अगर खुद चीज़ें पहले से करी हुई है, चीज़ें पहले से मेहनत करी है, वो घूम फिर के काम पर आएंगी भाई, है ना। मेहनत किया हुआ कभी नहीं जाता भाई, वो घूम फिर के आता है, चाहे आप कितनी आपसे सिली मिस्टेक हो जाए, मगर आप फिर भी अच्छा कर जाओगे अगर आपने मेहनत की हुई है। तो प्लीज मेहनत करते रहो, रिवाइज करते रहो। धन्यवाद, धन्यवाद, thank you, thank you so much, बहुत सारा प्यार, धन्यवाद जी, धन्यवाद। Good night, good night, good night, शुभ रात्रि जी।